चलिए फड़ फड़ जूड़िये दोस्तों फिर हम लोग स्टार्ट करते हैं अगनी महा मेरेथन जो कि आपके साथ दिसंबर को एक्जाम होने वाला है लैब एसिशन का और काफी अच्छा वैकेंसी है और उसमें अगर मैं सीट की बात करो तो 690 सीट से इसमें तो काफी ओपरचुनिटी है कमेस्टिय फिल्सक्स बोटनी सबकी अलग अलग है तो आज हम लोग का क्या होगा सकेंड मेराथन होगा ठीक है सकेंड मेराथन क्लास होगा जो कि आपके 100 प्लस सवाल होंगे और इसके पीछले वाले क्लास में हम लोगोंने 100 करा था तो आज हम लोग कहा से कहा तक करेंगे अनिके 100 से 200 तक ठीक है तो आज जब आप डील करोगे कोशन को तो आपने 200 सवाल पूरे सॉल्व कर लियोंगे और काफी इंपॉर्टेंट है चलिए फड़ा फड़ जुड़िए और एक बार फीर से आप सभी का स्वागत है केरियर फांडेशन परिवार में केरियर फांडेशन के यूटूब प्लेटफॉर्म पे जहां हम लोग अभी प्रैक्टिस कर रहे हैं अनलेसिस कर रहे हैं बोटनी सब्जेक्ट का जिसमें आपके बायो और जुलोजी और बोटनी का दोनों का ही सवाल होंगे और स्टार्ट करने से पहले उन विद्धियार्थियों का एक संशीप्त में मदद कर दिये जाए संशीप्त में वर्नन कर दिया जाए कि अगर कोई आपको कोर्स परचेश करने है जारकन के कॉम्प्टेटिव एक्जाम के रिलेटेड तो सारी कोर्से हमारे यहां अब लेबल हैं जैसे मैं बात करूँ जैपियसी प्रिलिम्स हो या फिर जैपियसी मेंस हो जैपियसी खोठा या फिर अगर आप चाते हैं कि इंडिविजवली कोर्स हम खरीदें इंडिविजवली डैट मिंस की जैसे कि आपको स्रिफ किसका लेना है जारकन जी के तो आप ले सकते हैं मैच अस्पेसल ले सकते हैं ठीक है खोठा अस्पेसल ले सकते हैं नागपूरी special ले सकते हैं जैसे कि आपको दिखाए दे रहाऊगा नागपूरी for all exam, quota for all exam बाकी सारे courses और इसके अगर हम लोग beyond जाते हैं जहारकन के तो BPSC Prelims का और SSE GD का भी यहाँ पर त्यारी करवाए जारी है बाकी आपको पता है CGL, PGT, TGT Lab Assistant जारकन दरोगा यह सारे courses हमारे यहाँ available है, JSC, Interlabel, JT, Mains सारे courses available है तो बिना वक्त को गवाय हुए क्योंकि 100 सवाल हैं तो मैं description नहीं बता पाऊँगा जहां मुझे लगएगा पताने वहाँ पर बताऊँगा क्योंकि साथ तारीकों एक्जाम है आने वाले साथ तारीकों एक्जाम हो गई और आपको पता है यह आप लोग मत सोचना कि एक्जाम रद्ध होगा बिल्कुल नहीं 2767 स्टुडेंट का जो यह फोर्म था वो क्या कर दिया गया है, reject कर दिया गया है किसी कारण वास यह तो उनका कोई प्रॉब्लम होगा तो 2767 स्टुडेंट का होम रिजेक्ट कर दिया गया साथ तारीकों अपने निधारित समय निधारितिती में होगा तो इसलिए आप लोग तैयारी को जोरदार दीजे या स्पीड बढ़ाईए क्या­प होले ओर नेस्नल हाइवे पे नहीं एक्सप्रेस वे पे चरवते हो एक्सप्रेस में क्या होता है आपको या क्ति सीज से रूकने का डर होता है चलते जो चलते जो ठीक है तो उसलाद अगर आप एक्सप्रेस में चल रहे तो बिल् alguna आप अपने destination point पे जाएंगे तो I hope आप लोगों को समझें चलिए, स्टार्ट करते हैं तो आज का पहला session पहला question का आज का session का पहला सवाल आपके screen पे ये रहा आज का जो हमारा question है वो bilingual है bilingual है क्योंकि कुछ अशुएन डिमांड कर रहे थे तो मैं दोनों को नहीं पढ़ूँगा जहां पे मुझे लगेगा वहां पे हिंदी जहां पे मुझे लगेगा वहां पे मैं इंगलिस में पढ़ूँगा ठीक है बाकी question आपको समझा दिया जा रहा है ठीक है चलिए अश्टार्ट करा जाए तो सब पहला सवाल पूछ रहा है कि how many essential nutrients does a plant require अनि कि plant को कितने परकार के nutrients का essential अनि की जरूरत होती है अवे सकता होती है चार option है 15, 17, 16, 20 चलिए उत्तर करिए फड़ाफ़ट उत्तर करिए आप लोग फड़ाफ़ट उत्तर करिए तो इसका जो सही उत्तर है दोस्त बीजदा राइट इन से ठीक है 17 नेक्स सवाल के और हम लोग मूव करते ही कहता है कि निमलिखित में से कौन सा खनीज उर्जा का भंडारण ADP को ATP अनुव में अस्थान्तरित करता है आनि कि ADP को किसमें बदलता है ADP में अस्थान्तरित करता है उसमें परमुख भुमिका जो है वो कौन से खनी जुददा मेजर अस्टोरेज ट्रांसफर इंटू मॉलिक्यूल्स फास्पोरस, मैगनिसियम, पोली पोलीबेडनम या फिन नन ओप दीज़, फड़ाफट इसका उतर करिए फड़ाफट उतर करिए दोस्त फड़ाफट उतर करिए आप लोग चलिए, तो इसका जो सही उतर होगा यह दा फास्पोरस, ठीक है सवाल आपके स्टिन पर यह रहा कहता है कि प्लांट जो एबजॉब करता है नीट्रेंट्स को त्राव दिया किसके द्वारा, रूट्स के द्वारा स्टेम के द्वारा, लीप्स के द्वारा या फ्लावर्स के द्वारा, चलिए फड़ाफट उतर करिए फड़ाफट उतर करिए प्लांट जो नीट्रेंट्स को एबजॉब करता है वो किसके द्वारा डैस डैस यहां पे आपको क्या होगा वो आपको बताना है तो चलिए फड़ा फट इसका उतर करिए फड़ा फट इसका उतर करिए दोस्त तो ए इस दा राइट इन से ठीक है, रूट्स होगा जड़ के माद्यम से प्लांट जो है नीटरिन्स को एपजॉब करती है चलिए चौथा सवाल आपके अस्खीन पर ये रहा कि निमलीखीत में से कौन सा खनीज पत्तेदार सबजियों में सुक्स पदार्थ की मात्रा और गुनवता अनाज के और फसलों में प्रोटीन दोनों में सुधार करने में मदद करती है ठीक है वीच अप दा फ्लोइंग में इंप्रोविंग बोथ क्वांटिटी और क्वालिटी क्वांटिटी और क्वालिटी दोनों को तो आपके सामने चार ओप्शन है आइरन, कोपर, नैट्रोजन, पोली, बेडेनम चलिए इसका उतर करिए कोशन नमबर 4 का फड़फट उतर करिए कोशन नमबर 4 का फड़फट उतर करिए कोशन नमबर 4 का उतर करिए आप लोग चलिए बढ़ाशा आगे C C is the right answer Natrogen, ठीक है सवाल को देखिए और यहां से Multiple सवाल बनेंगे ठीक है क्यूंकि यहां पर आप देख रहे हैं कौन-कोन सा है गुनवता के साथ साथ क्या आपको देखना है quantity के साथ साथ quality को भी देखना है ठीक है मातरा के साथ साथ quality को देखना है ठीक है गुनवता को भी देखना है तो यहाँ से multiple सवाल बन सकते हैं I hope आप लोगों को समझ आ रही होगी क्योंकि यह मेरा अगनी महाम रहता नहीं तो जादा मैं description यहाँ पे दूँगा तो काफी time taking होगा और समय भी आपके पास नहीं है ठीक है चलिए जिन लोगों को रटन भी दिया में ताकत होती है बहुत रटने की बहुत अवसकता या तो फिर बहुत तेज होते हैं वो लोग रट लें सवाल आपको देखने को मिलेंगे एक्जाम के बाद हम लोग मिलेंगे इसका analysis करेंगे कि हमारे सेशन से कितने सवाल आपकी एक्जाम में आयोए थे ठीक है चलिए वीच आप दा फ्लोईंग स्टेटमेंट फोल्स अबाउट निट्रिशन कहता है कि इसमें से कौन सा कथन जो है पोशन के बारे में असकता है ठीक है अबाउट फोल्स ठीक है फोल्स कि इनर्जी प्रोबाइट करती है केरिंग आउट वेरिया फंसन के लिए चलिए चार अप्साने आपके सामने फडाफ़ट उतर करिए कौस्चन नमबर फाइब का फडाफ़ट उतर करिए तो चलिए इसका जो सही उतर है बी इस दा रेट इंट इंट eggplant hormones होते हैं, सरीयंतर हार्मोन पोशक तत होते हैं, नहीं कि plant hormones, खेए, हिन्धी कितने difficult है, इंग्लिस इसलिए मैंने bilingual ला दिया, और आप लोगों की demand भी थी, कि सर, bilingual लाजा, तो bilingual है, ठीक है, यह जो हार्मोन होते हैं, वो क्या होते हैं? पोसक तत्त ही होते हैं. Let's move to next स्वाल. Which of the flowing minerals is required by the plant's large quantities? कहता है कि कौन निमलिखीत में से कौन से खनीजो है वो पौधों को अधिक मातरा में अविश्चता होती है. क्लोरीन की, फासफोरस की, मेगनीज की, या मेली बेडनम का. क्लोरीन, फासफोरस, मेगनीज या मॉली, मॉली बेडनम का. चलिए. भी सालेंट रहेगा इसमें. कोशन नमबर सिक्स का फढवफट आप लोग उतर करिए. चलिए, तो इसका भी उतर क्या हो जाएगा? फासफोरस. फासफोरस को अगर देखा जाए, तो आप लोग यहाँ पर क्या बनाएंगे एक keyword बनाएंगे और जिससे आप लिखेंगे कि यह कैसा कैसा क्या क्या इसका 360 हो सकता है 360 खीचेंगे ठीक है इसका dimension कितना खीचेंगे 360 तो आप लोग याद रखेगा next सवाल आपके skin पर यह रहा दोस्त कि जो यह है chlorolysis है या पतिया पतियों जो होता है पति लीफ पीलापन है जो की कमी के कारण होता है आप देखते होंगे कि यह कोई पती है ठीक है यह कोई पती है और इसकी जो पती होती है वो एलोईस हो जाता है कैसा हो जाता है एलोईस हो जाता है तो ये किसके कारण होता है ये किसके कारण necrolysis is allowing of the leaves caused due to deficiency of किसके कारण जींक के कारण, potisium के कारण, manganese के कारण या all of the above चलिए फड़ा फट उतर करिए 7 का फड़ा फट उतर करिए फड़ाफट तो D is the right insert, ठीक है, मेगनिस के कमी हो जाएगा, तो एलोई हो जाएगा, फास्ट पोटेसियम का होगा, तो भी एलोई हो जाएगा, और जिंक का भी होगा, तो भी एलोई हो जाएगा, ठीक है, चले, next वाल के और हम लोग मुव करें, question number 8, चले, फढ़िए और इसका उतर दीजे, question number 8 का फढ़िए और उतर दीजे, फड़ा-फट उतर दीजे, question number 8, the main mood of nutrition in plants is, पौधे में जो मुखे बिधी होती है, किसके लिए, पौधे में पौशन के लिए, वो कैसा होता, autotrophic, heterotrophic, asparotrophic, या non of the ever, चले, इसका उतर करिए, फढ़ा-फट उतर करिए, question number 8 का, question number 8 का, फढ़ा-फट उतर करिए, चले, मैं जैसा देख पा रहा हूँ, age the correct answer, ठीक है, age the क्या है, correct answer, autotrophic होता है, ठीक है, autotrophic, अब मन में आपको आता होगा, कि ये autotrophic होता क्या है, सर, तो इसे आप लोग, homework के रूप में, no doubt कर लें, no down कर लें, और इसे आप लोग देख लेना, next सवाल की और हम लोग move करते हैं, कता है, chlorophyll के sensation के लिए, निमलिखित में से कौन सा खनीच, अब सक है, synthesis of chlorophyll, ठीक है, which the minerals of required, ठीक है, required पूछा है, copper, potassium, nitrogen, iron, question number 9, question number 9 का फटा फटा आप लोग, उतर करिए, question number 9, चलिए, बिल्कुल सही है, सबका उतर बिल्कुल सही है, iron is the right option, ठीक है, here will be, this is the correct option, next we move to next question, question number 10, ठीक है, काफी सवाल important है, आप लोग ध्यान प्रवक देखिए, वीडियो को पाउस करके देखिए, stop करके देखिए, और रटा मार ये, ठीक है, क्योंकि साथ तारीक उग्जाम है, आपके पास दूसरा कोई, और कोई क्या है, रास्ता नहीं है, साथ तारीक उग्जाम में काफी अच्छी opportunity है, big grade का job है, ठीक है, काफी अच्छा opportunity है, और जिसके माध्यम से, देखिए, जॉब ये क्या होता है, आर्थिक के लिए नहीं, बाकी बातें बात में करूँगा, चलिए, इसका उत्तर देजे, which of the flowing mirrors, a constituent of members, membranes and nucleic acid, कता है कि कौन सा खनी जो है, कोई का जिल्ली, कोई का जिल्ली, nucleic acid का एक घटक है, component है, component है, आनि की constituent है, zinc, potassium, phosphorus, manganese, चलिए, फड़ाफट उत्तर करिए, question number 10 का, question number 10 का, फड़ाफट उत्तर करिए, question number 10 का, फड़ फड़ाफट उत्तर करिए, चलिए, तो इसका भी उत्तर क्या होगा, phosphorus, देख रहे हैं, phosphorus का कितना काम है, phosphorus का कितना काम है, यह आप देख पा रहेंगे, अगर इसकी कमी हो जाएगा, तो पत्ते कैसा हो जाएगे, एलोईस हो जाएगे, ठीक है, चलिए, नेक सवाल के और हम लोग मूब करते हैं, question number 11, the term chromosome was coined by, chromosome सबसे पहले, इसका सब्द किस के द्वारा दिया गया था, गड़ा गया था, बताया गया था, लोगों को दुनिया में किस के द्वारा, सटन के द्वारा, बावेरी के द्वारा, वाल्डेर या हॉप, मिस्टर के द्वारा, चलिए, फड़ा फट इसका उतर करिए, कोशन नमबर 11, कोशन नमबर 11, सटन, बावरी, वाल्डेर या हॉप, मिस्टर, चलिए, फड़ा फट इसका उतर करिए, कोशन नमबर 11, कोशन नमबर 11, फड़ा फट उतर करिए, इसका जो सही उतर होगा दोस्ट, sees the right answer wilder जो थे इन्होंने सबसे पहले गुल्सुत्र सब्द के सब्द को गाढ़ा था या फिर बताया था हला किया था सुरू मचाया था ठीक है तो wild air इसको आप लोग याद रखेगा important सवाल है ठीक है चले कहता है कि पुरूसों में color blindness के लिए कौन सा जिन में इस्थीत होता है पुरूसों में जो color blindness होता है उसकी location कहाँ पे होती है location कहाँ पे होती है x chromo जों पे y पे या both x and y and either इसमें से x या फिर y पे चलिए या तो x पे या फिर y पे चलिए फड़ाफ़ट हिंदी इंगलिस दोनों देख लिजिएगा फड़ाफ़ट इसका उतर करिए question number 12 question number 12 color blindness होती है पुरूसों में वो किस chromosome पे उसकी location होती है x पे y पे दोनों पे या फिर x या फिर y पे चलिए फड़ाफ़ट इसका उतर करिए आप लोग तो इसका जो सही उतर होगा age the right answer x chromosome पे क्या दोस्त x chromosome पे क्या होती है आपका ये जो color blindness होती है वो x chromosome पे होती है ठीक है आपको पता है रसी जैसे दिखती है chromatin, chromatin ये सब आपको बाद में पढ़ाएंगे ठीक है अब एक्जाम के point of view से हम लोग एक कहलो revision कर रहे है ठीक है revision कर रहे है क्योंकि एक सरसरी निगाहों से देख लो 13 नमबर काता है कि chromosome की theory inheritance आणि कि वनसा गती जो है या वनसा के लिए गुनसुत्र सिधान किसके दौरा परतिपादत किया गया था inheritance सटन के दौरा wilde के दवारा neighborhoods के दौरा या A और B दोनो चलिए इया कोशन नमबर 13 कोशन नंबर 13 की अप फड़ाफ़ट उतर करिए कोशन नमबर 13 की अप फड़ाफ़ट उतर करिए चलिए उतर करिए दोस्ट कोशन नमबर 13 मैं आपके उतर का वेट कर रहा हूँ, इसका जो सही उतर होगा, कॉरेंस तो आपने कहीं पढ़ा नहीं था, तो ये तो होगा नहीं, ये दोनों होगा, ठीक है, D, दोनों, A और B, अनिकि A और B जो थे वंसा गनी या वंसा नूरज के गुंसूत्र का सिधान्त का क्या किया था, पर्तिपादन दिया था, अनिकी प्रिंस्पल दिया था, ठीक है, हूँ परपोज दा क्रोमोजोमल थियोरी ओफ इन्हेरिटेंस, ठीक है, हिंदी छोड़िये, इंग्लिस पर ये ज्यादा समझ में आएगा, चलिए, नेक्स सवाल, कोशन नमबर 14, which of the flowing is called sex link disease, जो sex link disease जो होता है, उसे क्या कहा जाता है, leukmania, ठीक है, leukmania, Alzheimer, या फिर कुरुपता, या फिर रंग अंधापन, color blindness, ठीक है, color blindness, चलिए, फड़ाफ़ट इसका उतर करिए, कोशन नमबर 14 का, कोशन नमबर 14 फड़ाफ़ट उतर करिए, निमलिखित में से, किसे sex से जूड़ी बीमारी कहा जाता है, फड़ाफ़ट इसका उतर करिए, चलिए, उतर करिए, फड़ाफ़ट उतर करिए, इसका जो सही उतर होगा, D is the right answer, ठीक है, अगर किसको sex link disease हो जाता है, तो उस वक्ति में क्या हो जाएगा, कलल ब्राइडनेज की किरियां देखने को मिलेगी, गतिवीदियन देखने को मिलेगी, प्रॉब्लम्स ये सब आएंगे, कुश्चन नमबर 15, विच अब दा फ्लोइंग अस्टेटमें ट्रू about the ends of chromosome, क्रोमोजोम ये क्या है, एक क्रोमोजोम है, इसके अंतिम छोर के लिए, अंतिम छोर में कौन सी बाते इसके लिए सत्य है, ठीक है, गुनसूतर के सीरों के बारे में, निमलिखित में से कौन सा कथन क्या है, ट्रू, कौन सा, ट्रू, ठीक है, ट्रू, एक क्रोमोजोम, ठीक है, देखिए, ए में क्या है, गुनसूतर के सीरों को उपगरा कहा जाता है, गुनसूतर के सीरों को सेंटी, सेंटी मियर कहा जाता है, ठीक है, या गुनसूतर के सीरों को टेलो मेरस कहा जाता है, या फिर, गुंसूत्र के सीरों को काइटो कानाइटो कोर कहते हैं चलिए फटाफट करिए गुंसूत्र होते हैं आपको पता है गुंसूत्र होते हैं तो इसके सीर को क्या कहा जाता है चलिए फटाफट इसका उतर करिए कोशन नमबर 15 question number 15 का फड़ा फट आप लोग उतर करिए चलिए फड़ा फट उतर करिए इसका जो सही उतर होगा the ends of the chromosome are called telomeres ठीक है क्या होता है उसे telomeres कहा जाता है चलिए आगे बढ़ाजा है how many sex chromosome are present in human beings आने कि human beings में कितने गुनसूत्र लिंक गुनसूत्र पाया जाते हैं एक जोड़ी, दो जोड़े, तीन जोड़े, चार जोड़े one, two, three, four चलिए फड़ा फट उतर करिए काफी असान सा सवाल है काफी असान सा सवाल है फड़ा फट इसका उतर करिए इसका सही उतर क्या होगा दोस्त? बिल्कुल सही, आप लोग सही उतर कर रहे है one is the correct option एक पेर, ठीक है एक पेर, चलिए आगे बढ़ा जाए कहता है कि गुनसूत्रों का आउलोकन करने वाला पर्थम व्यक्ति कौन था? क्रोमोजोम को फस्ट साम कैसे पता चला कि मानो जाती में क्रोमोजोम नामक की एक भी कोई चीज ऐसी होती है ठीक है फ्लेमिंग को, वाल्डेयर को, स्टार्स बर्गर को, या हॉप मिस्टर को चलिए, फड़ा फट इसका उतर करिए कोशन नमबर 17 कोशन नमबर 17 को फट फट अप लोग उतर करिए चलिए, जितने भी लोग जुड़े हैं पर फट उतर करिए नाम लेना पॉसिबल नहीं हैं दोस्त, क्योंकि काफी स्टुडेंट है और सब का अगर मैं नाम ले ले लग जाऊंगा तो काफी टाम टेकिंग होगा गुन्सूत्र का औलोकन करने वाला पर्थम व्यक्ति था, ठीक है, चलिए, आगे बढ़ा जाएं, Question number 18, Which of the flowing statement true about the metaphase, आपको पता है, metaphase, pro phase, metaphase, telophase, ये सारी phases होती है, तो कहता है कि metaphase के बारे में, निमलिकित में कौन सा कथन क्या है, सत्य है, true, क्या चाटना है, true, ठीक है, तो आपको ये पता है, पहला metaphase के दोरान एक गुन्सूत्र सबसे मोटा होता है, metaphase के दोरान एक गुन्सूत्र सबसे छोटा होता है, मेटा फेज के दुरान एक गुनसूत सबसे लंबा होता है या दोनो A और B चलिए फड़ा फट इसका उत्तर करिए सार्च करने का उपसन नहीं है दोस्त वरना मैं आप लोगों को दिखा देता रुकिए एक सेकंड रुकिए देखिए अगर मैं इस इमेज को दिखाये देरा आप लोगों को ये बड़ा नहीं हो पाएगा ठीक है बड़ा हो रहा है दोस्त बड़ा हो रहा है यहां से देखेasters इंद के बारे में आपसे पूछ़ा कौन सा खतन पूछा है दोस्त, मेटाफेज के बारे में पूछा है, तो मेटाफेज में आप देख पा रहे हूंगे, मेटाफेज आप में, ओ हो, छोड़ी, बाद में, अच्छा देख लीजे, देखी लीजे आप लोग, एक सगंड मुझे टाइम देंगे, यहां पर आप लोगो देख रहा होगा, कि मेटाफेज, ठीक है, आपको यहां से देखिए, इंटाफेज, प्रोब फेज, परमोट फेज, ठीक है, फिर मेटाफेज, एनाफेज, टेलो फेज, ठीक है, तो देखिए, कैसे होता है, पहले इस परकार का होता है, जो इसे क्या कहत कहते हैं our chromosome कहते हैं तुक है इसे क्या कहेんなे हैं प्रॉमiffe उसके पाद interface interface इन य़ी M7 फ्रॉट्टि श्क्रॉम कटा है यह क्या है डूब्लिकेट chromatine होता है यह क्यों अंडिता हिल्जों नुमासय होती खाँ लो reduced सौरी नहीं पता पाऊंगा चलिए आगे देखिए मैं ऐसे बता देता हूँ आप लोगों को चलिए खटाईए इसको आगे बढ़ा जाए चलिए तो इसका उत्तर करिए कोशन नमबर 18 का फड़ा फट आप लोग उत्तर करिए इसमें जो सही उत्तर होगा वो कौन सा होगा फड़ा फट उतर करिए आप लोग फड़ा फट उतर करिए कोशन नमबर 18 का डी इस दा करेक्ट आपसन ठीक है बोथ ए ए और भी सी नहीं होगा ठीक है चलिए आगे बढ़ा जाए बिलकुल सर्थ कहता है यह fully expressed ally होते हैं क्या होते हैं ally होते हैं ally जिसे आप हिंदी में ally पढ़ते हैं क्या कहा जाता है एक पूरी तरह से व्यक्ती ally को क्या कहा जाता है परमुक कहा जाता है आप परवावीत साज आती है यह बिसम यूगमी यह fully expressed ally is referred to age क्या कहा जाता, dominant, recessive आपको पता है, कि दो परकार के chromosome होते, एक X और दूसरा XY, ये boys का है, ये girls का है अगर किसी को कोई problem हो जैसे आपको पता है, इसे क्या कहा जाता है RH factor को आपको पता है RH factor होता है, और कि recessive dominant होते हैं, जो ताकतवर होते हैं, उसमें किसका दिखेगा, एलीन जो है, वो उसे क्या कहा जाएगा, आप परभावित रहेगा या फिर सजातिये रहेगा, आनि कि एक जैसा रहेगा, या फिर बिसम यूगमजी रहेगा, अलग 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 character दिखाए देंगे, आपको पता है कई सारे लोग आपको मिलते हैं, जो ट्रेनों पे मिलते हैं, उसमें पता क्या है, क्या हो जाती है, आप बिसम यूगमजी, पता ही नहीं चलता कि कहां से क्या हो रही है, चलिए, कोशन नमबर 19 का फड़ा फट उतर करिए, ठीक है, कोशन नमबर 5, जो fully आप परभावित नहीं, परभाविता होगा, ठीक है, चलिए, जो भी, या फिर मेल में हो सकता है, ये फिर मेल में हो सकता है, ठीक है, तो जिसका पूरी तरह से परभावित होगा, उस एलिल में सबसे ज़्यादा जो express होगा, वो किस का होगा, उस व्यक्ति का होगा, जिसमें ये factor पाइज आएंगे, चलिए, question number 20, during the anaphase, a stage in a bone marrow cell, each of the chromosome has, करता है, अस्थी मज़ा कोशिका में, anaphase चरंब के दोरान, परते गुंसुतर में क्या होता है, no chromatids, one chromatids, या फिर two chromatids, या फिर several chromatids, यहां पे आप लोग एक मिनट रुकिए, यहां पे एक मिनट रुकिए, आप लोग, फिर से मैं दिखाता हूँ, safe होता तो अच्छी बात रहती, नहीं, चलिए, तब तक आप लोग उतर करिए, तब तक सवालों को पढ़िए, अच्छी से, ठीक है, किसके बारे मैं आपसे पूछ रहा है, किसके बारे मैं आपके पूछा, एनफेज को दोरान परते गुंसुतर में क्या होता है, तो एनफेज देखिए, कहां पी है, यह आपका रहा एनफेज, यहां पर आप देख रहे हैं, कि दोनों जो क्रोमोजोम हैं, एक दूसरे से क्या बार रहे हैं, टूवर्स जारे, एक दूसरे के बियोन जारे हैं, मतलब बियोंट पर आपको दिखाई दे रहा होगा, ठीक है, तो अलग-अलग जारे हैं, तो वही कहता है, कि जब एना फेज होता है किसी भी व्यक्ति में तो परते गुंसूत्र में क्या होता है परते गुंसूत्र में क्या होता है आयो हो पीमेज आपने देख लिया होगा चलिए इसका उतर बताइए क्या होगा उतर क्या होगा कि इस परकार की सरचना है और एक दूसरे से क्या हो रहे हैं अलग हो रहे हैं एक दूसरे से क्या हो रहे हैं दोस्त अलग हो रहे हैं बोला कि दोस्त आप बहुत मिलें अब वक्त आ गया हम लोगों को अलग होने के लिए तो इसमें क्या रहते हैं वन क्रोमेटीर रहते हैं ठी के कारण होते हैं? Mutation के कारण, the gender and individual के कारण, the gross chromosomal abnormalities के कारण, या all of the above. उत्परिवर्तन, एक व्यक्ति कर्लिंग के कारण, सकल के कारण, सकल क्रोमोजोमल, आसमनताय के कारण, या फिर उपरोग सभी. चलिए, फड़ा-फट इसका उत्तर करिए, कोशन नुबर 21 का, 21 का फड़ा-फट आप लोग उत्तर करिए. चलिए, जैसा कि हम मैं देख पा रहा हूँ, कि कुछ लोगों का age-da, A option में आ रहा है, A जवाब आ रहा है, जिन लोगों का बिल्कुल सही है. चलिए, मिटेशन के कारण ऐसा होता है, जब आप मीटेड हो जाते हैं, जैसे कि जो आप भी, मैंने आपको बताए, जो ट्रेन में क्या होता है, उनलोगों के जीन में, जो जेनिटिक डिस ओडर वही पर, ये जो जीन है, ये क्या है, एक जीन है, यही कोई जीन में, आपको पता है, कि A के साथ T आता है और G के साथ C आता है ठीक है तो यह आप लोगों को पता होगा तो इसी में यहीं कहीं पे भी कि ऐसा कुछ हो जाता है mutation हो जाता है जिसके कारान जो nature उनकी होनी चाहिए जो nature उनकी होनी चाहिए वो नहीं होके दूसरा कुछ होनी लगता है तो वो किसके कारण due to presence of genetic disorder जो होता है mutation के कारण होता है ठीक है शलिए नेक्स सवाल के रोम लोग बूब करते हैं कहता है कि धागे जैसी सरचनाय जो देखती है जो कोशी का विवाजन के समय केंद्रक के अंदर दिखाए देते हैं घ्रा कहलाते हैं अभी मेंने अप लोगों को 17icon लीश मेस दिखायता और यह वाला इमेस में कहा था यहा वाला इमेस हो है क्या पुछा है ऀंड ओमसından दिख रहा है कैसा दिख रहा है दो नुमास रचन दिखाए देती है, जैसे कि आपका ये रहा निकलियस रहा और यहां पर कुछ ऐसे ऐसे से उलजे हुए, काफी उलजे हुए दिखाए देता है, इसे आप लोग क्या कहेंगे, इसे आप लोग क्या कहेंगे, तो अभी इमेज आप लोगों ने देखा, आए होप इसका उतर कर पाएंगे, इस्टर्स कहेंगे, या फिर सेंट्योल्स कहेंगे, या फिर क्रोमोजोम्स कहेंगे, या अस्पैंडल फाइवर कहेंगे, क्या कहेंगे, फटाफट इसका उतर कर ये Q22 का, Q22 का क्या कहेंगे, इसे क्या कहेंगे, जो धागे नुमास जैसी स्रचना है आपको कोशिका विवाजन के समय पे दिख रहा है और मैंने पिछले क्लास में आपको बताया था कि ये जो सेल है ये डिविजन करके क्या बनाता है दो सेल बनाता है और ये दूसरा पहला फिर ये दो भागों में डिवैड होता है बतानी है ठीक है कोशन नमबर 22 का सही उत्तर आपको बताना है चलिए तो इसका जो सही उत्तर होगा दोस्त C is the right option C is the क्या होगा? सही उत्तर होगा ठीक है? चलिए जहता है कि which of the flowing statement true? True ठाटना है ठीक है? किसके बारे में? chromatin composition के बारे में ये क्या होता है? DNA, RNA, DNA DNA and proteins होता है DNA, RNA and proteins चलिए इसके बारे में? DNA के बारे में आपको बताना है statement true about the chromatin sorry chromatin के बारे में आपको सही statement चाहना है कि ये जो आपका chromatin अभी दिखाए दे रहा था इस परकार से क्या इसमें DNA और RNA होता है या फिर केवल DNA होता है या फिर दोनों होता है चलिए इसका उतर फड़ा फट करिए 23 का 23 का फड़ा फट उतर करिए आप लो सभी का उतर बिल्कुल सही है DNA और RNA और proteins भी होता है इसमें क्या होते है DNA भी होता है इसमें RNA भी होता है और इसी में क्या होता है प्रोटिन्स चलिए आप लोग काम करिए कि ये दोनों का फुल फॉर्म लिखे बेजाए बताइए हमें चैट बॉक्स में लिखे कि DNA और RNA का फुल फॉर्म क्या होगा ये आपके एक्जाम में पूछा गया पूछा जा सकता है डिपेंड करता है कि आपकी इस लेबल का एक्जाम दे रहे हैं तो इस परकार से D यहां से देखा जाए इस दिश्टी कौन से D जो है वो बिल्कुल सही है किसके बारे में क्रोमेटिंग का पोजिशन और कि उसके बारे में कौन सा कथन सत्थ है संगठन के बारे में कौमपोनेंट के बारे में तो इसमें DNA, RNA और प्रोटिंस भी होती है नेक्स सवाल कि रहों लोग मूफ करते हैं कहता है कि हाओ मैनी ओटो ओटो जोम और परजेंट इन हीमन बींग हीमन इसमें कितने ओटो जोम महजूद महजूद होते हैं परजेंट होते हैं 20 पेर, 22 पेर, 33 पेर, 44 अभी आपने देखा 44 पेर तो आपको यहां पे कुछ लोग गच्चा खाएंगे 100 परसेंट गच्चा खाएंगे चलिए फड़ा फट इसका उतर करिए कोशन नमबर 14 का कोशन नमबर 14 का फड़ा फट उतर करिए चलिए फड़ा फट उतर करिए आप लो फड़ा फट उतर करिए कोशन नमबर 24 का अभी काफी सवाल बचे हुए हैं चलिए तो इसका जो सही उतर होगा मैंने कहा था न कुछ लोग गच्चा खाएंगे बास पेर ठीक है तभी तो होता है ना बास पेर होता है ठीक है एकस वाई इसमें भी बास इसमें भी बास ठीक है चलिए कहता है कि वीच अब दा फ्लोइंग लिविंग अस्पेसिस कंफरेजस्स मोर देन 200 क्रोमोजोम कहता है कि निमलिकित में किस परजाती में 200 से अधी गुनसूतर होते हैं अंबीबा में फैस में चिकन में या जिराफ में चलिए 200 से अधी गुनसूतर होते हैं ठीक है वह आपको बतानी है कोशन नमर 25 का 25 का चलिए फड़ा-फट उतर करिए इसका फड़ा-फट उतर करिए दोस्त निमलिकित में से किस जिवीत पर जाती जिवीत होगा ठीक है यह क्या होगा लिविंग सेल होगा लिविंग सेल होगा ठीक है चलिए अच्छा मैं अगर लिविंग सेल कहूं तो क्या यह कतन हमारा सही होगा या गलत होगा लिविंग अगर मैं सेल कहूं तो कतन सही होगा या Question No. 26, बे रोग जो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फाइलते हैं, क्या कहलाते हैं? Disease that spread from one person to another, उसको क्या कहते हैं? ठीक है, उसको क्या कहते हैं? Communicable disease, या Degenerative disease, या Non-Communicable disease, या Non-of-the-Eva. Question No. 26 का, फड़ा फट आप लोग उत्तर करिए. Question No. 26 का, फड़ा फट आप लोग उत्तर करिए. चलिए. जो एक व्यक्ति से, दूसरे व्यक्ति आपको पता है, भाई साब इसमें तो कुछ करना ही नहीं है, 27 में कुछ तो आपको करना ही नहीं है, आपको पता है, मैंने बताया था, कि रोग दो परकार के होते हैं, ठीक है, रोग दो परकार के होते हैं, एक Communicable, दूसरा Non-Communicable, Non-Communicable में क्या होता है, जैसे Heart रोग हो गया, ठीक है, और कोई ऐसे बीमारिया हो गया, जैसे आपको Respirations से कुछ या, या फिर अस्तमा, यह एक से दूसरे लोग में नहीं फैलती यहाँ पे जैसे communicable में आपके malaria हो गया diarrhea हो गया यह सब फैल सकते हैं ठीक है तो आपको क्या इसमें तो कुछ देखना ही नहीं था age the correct option और I hope सब का उतर सभी लोगों ने सही उतर करा होगा इसका नाइट ब्लाइडनेज होता है वो किसके कारण होता है नाइट ब्लाइडनेज होता है वो किसके कारण होता है किसके deficiency के कारण विटामिन A, B, C या E के बारे में आपको पता है कि विटामिन दो परकार के होते हैं वाइटेमिन दो परकार के होते हैं एक होता है जल में solivule और दूसरा होता है non-solivule और जल में जो कुलंसील होता है वुसे BNC कहते हैं और जो non-fat में fat में जो होता है उसे कीडा कहते हैं क्या कहते हैं कीडा विटामिन K E D A चलिए इसका उतर करिए किसके कारण night blindness काउज होती है चलिए फड़ा फड़ा उतर करिए question number 27 का तो यहाँ पे भी आपको पता है कि कुछ बोला है नहीं भाई साब A is the right answer vitamin A के कारण अच्छा चलिए vitamin A का आपको chemical name बताना है vitamin A का chemical name बताना है मैं आप लोगों को chat box देख रहा हूँ इसका chemical name बताईए सभी का बताईए B, A, C, E का सबका chemical name बताईए ठीक है चलिए तब तक हम लोग next सवाल के और मूब करते हैं which of the flowing disease in example of non-communicable disease इसमें से चार option है उसमें से आपको बताना है कि एक non-communicable disease कौन सा है चलिए cancer, diabetes, hypertension या all of the above चलिए इसका फटाफट इसका उतर करिए question number 28 का 28 का कौन सा non-communicable disease है चलिए question number 28 का चलिए फटाफट बताईए सबका नाम आ रहा है फटाफट बताईए vitamin B का नाम क्या है vitamin E का नाम है और vitamin K का क्या नाम है और vitamin A का भी चलिए फटाफट इसका उतर करिए इसका उतर इसमें क्या बताना आपको कि non-communicable disease का example बताना है तो इसका जो सही उतर होगा दोस्त बिल्कुल सही all of the above cancer क्या है non-communicable मतलब एक वेक्ति से दुसरे वेक्ति में नहीं जा सकता diabetes का अगर मैं बात करो तो ये भी एक वेक्ति से दुसरे वेक्ति में नहीं जा सकता अगर मैं hyper tension का मैं बात करो तो ये भी एक वेक्ति से दुसरे वेक्ति में नहीं जा सकता ऐसा आपने सुना क्या BP की चलो मेरी माँ की थी BP तो उसके बेटे को भी हो गया उसको बूजो को भी हो गया, ऐसा आपने कभी सुना कि आप बिल्कुल नहीं, चलिए, आगे बढ़ा चा, चलिए, एल्जाइमर जो होता है, एल्जाइमर या ओस्टियो प्रोसिष एक्जामपल किसका है, एल्जाइमर और ओस्टियो प्रोसिष जो है, इसके उधारन कौन- ने पापनी इवल डीजीज या नॉन आउवी दी, टवंटी नाइन का फड़ अफट इसका उत्तर करिये थोस्त तो ये किसका example है ये इसका जो सही उतरोगा बीज़दा राइट इंसर डीज़नेरेटिव डीज़द मींस कहने का मतला अब छही रोग है अब छही रोग है चलिए कुछ लोगों का full form सही आ रहे हैं बड कुछ लोग गलत कर रहे हैं जो लोग गलत कर रहे हैं वो अपना सुधार ले चलिए कहता है कि excessive जो होता है जो चोट लगने पर अथियदीक रक्त सराव जो होता है वो किसकी कमी से होता है अपने एक नाम सुनाओगा बलड क्लोटिंग के बारे में बलड क्लोटिंग के बारे में जब आपको चोट लग जाती है या आपको बलीडिंग हो जाता है बलीडिंग मतला बलड का बहाओ होना तो ये कौन से बिटामिन के देफिसेंसी के कारण होता है कौन से बिटामिन की देफिसेंसी के कारण होता है कि आपका रक्त का ठक्का जो है वो नहीं बन पाता है वो आपको इस सवाल में पूछा गया सवाल है vitamins A, vitamins B, vitamins K, vitamin E चलिए फटा फटा इसका उत्तर करिए question number 30 का question number 30 का किसके कारण आपको जब आपको चोट लग जाती तो आपके bleeding जो है वो रुपती नहीं है किसके कारण किसके deficiency के कारण तो आपको पता है कि यह जो है वो vitamins K के कारण इसे होता है और K का English name क्या है यह आपको बतानी है चलिए फटा फटा फट इसका उत्तर करिए यूपयोगी है नेकिन उसमें मैंने बताया था कि vitamins जो होता है vitamins में आपको काफी सारी चीज़े याद रखनी है ठीक है कि यह इसका chemical name क्या होता है इसके कमी से क्या होता है इसका source क्या होते है इसका chemical name deficiency या फिर इससे कौन कौन से disease होते है तो यह मैंने कहा था कि आप लोग याद रखेगा 31 जो है greater या बढ़ी हुई थाराइड greater को ही थाराइड कहते है वो मुख रूप से निमलिकित में से किस खनीज के कमी के कारण होता है greater and in large थाराइड जो थाराइड हो जाते है और mainly mainly diagnosed in percent which deficiency of which of the flowing mirrorless किसके कारण होता है इतना लंबा चोड़ा परने की जोड़त नहीं है यह जो बीमारी होते है वो किस के कारण या किस खनीज कमी के कारण होता है iron iodine calcium phosphorus चलिए फड़ाफट इसका उतर करिए question number 31 में हम लोग पहुंच चुके है ठीक है question number हम लोग पहुंच चुके है चलिए फड़ाफट इसका उतर करिए इसका जो सही उतर होगा 20 दा राइट इंसर, आयोडीन के कारण, ठीक है किसके कारण, दोस्ट, आयोडीन की जब कमी होगी तो आपके थोराइट जैसे बीमारिया, आप कुसे आप उससे क्या हो जाएँगे, गरसीत हो जाएँगे ठीक है, चलिए 32 नमर कहता है जो Cytic Fibrosis जो होता है वो और Hemophilia किसका उधारन है दो प्रकार की यहां पर Disease का नाम है यह देखिए यहां से कैसे सवाल बना सकता है एक Cytic Fibrosis और Hemophilia जो है पूछ रहा किसका अग्जामपल है यहां पर आपसे पूछ सकता है कि जो Cytic Fibrosis जो होता है और Hemophilia जो होता है वो किसके कारण फैलता है यहां दो तरब के सवाल बन सकते हैं या किसके कमी के कारण होता है या फिर यह क्या Communicable हैं, Non-Communicable हैं या फिर यह वंसानुगत बिमारियां हैं तो क्या है यहां पर आपसे क्या पूछा है, कि यह किसका उधारन है, किसका वंसानुगत रोक का आप 6 बिमारी का या कमी से होने वाले रोक का या उपरोक्त में से कोई नहीं चलिए, पटा, परोक्त में से कोई निन, None of the Ava चलिए, इसका उतर करिए, 32 का फटाफाट उतर करिये, चलिए, फटाफाट उतर करिए, कोश्यन नमबर 32 का, तो ये किस फरकार के बिमारीया, आपको पता है, ये वंसा नुगात होता है, ठीक है, जा और साइटिंड, फाइब रोसीस, ये हीमोफिलिया, किसी परिवार में, कि इसी व्यक्ति को भी होगा, तो वो one generation to other generation बढ़ते जाएंगे, ठीक है, तो age the right insert, ठीक है, age the right insert, चलिए, नेक सवाल के और हम लोग करते हैं, ये सारे portion important से हैं, आप लोग इसे CTM कर लेना, ठीक है, CTM मतला, this would be commentated to memory, ठीक है, चलिए, आगे बढ़ा जा, which of the flowing disease caused by various pathology microorganism, कहता ह कि micro-organism, जो रोग जनक हैं, सुच जी, वो के कारण होती है, इसमें से कौन सा रोग जो है, वो within pathogen के कारण होती है, ठीक है, deficiency disease है, heredity disease है, या infectious disease है, या degenerative disease है, जिसे आप क्या कहते हैं, आप च्छाई, रोग कहते हैं, तो 33 का, फड़ा फट आप लोग उत्तर करिए, 33 का, उत्तर करिए, चलिए, पैथोजन के कारण पहलेगा, अब ही मैंने कहा था, आप लोग, आपको की दो परकार की disease होती है, दो परकार की disease होती है, एक होता है, दूसरा होता है, नौन कामुनी केवल, यार एक बात बताओ, यह जो कामुनी केवल होगा, यह किसी pathogen के कारण ही तो इसे हम लोग क्या कहेंगे, या किस सरेनी में रखेंगे, कि सुप सुप जीवो के कारण होती है, लेकिन रोग जनक, ठीक है, चलिए, तो किस के कारण, यह कौन सी बीमारी है, उस बीमारी को हम लोग क्या कहते हैं, तो C is the right answer, संकार्मक, रोग कहते हैं, इन्फेक्सियस या फिर इसी को आप कह सकते हो, कॉम्निकेबल डिजीज कहते हैं, कॉम्निकेबल मतलब क्या होता है, कि एक वक्ति से दूसरे वक्ति इंफेक्शन किस से होता है, इन्फेक्शन वाइरस से भी हो सकता है, इन्फेक्शन एल्गी से भी हो सकता है, इन्फेक्शन फंगी से भी ह यहां पर पूछा जा रहा है कि इसमें से कौन से डिजीज ये आज होते हैं इसलना करते membHoef टो उसिजबा समगरती ब्रोटी। अब्रोइंग इसमें से कौन से स्रक्मारी जो है वो प्रोटीन के कमी के कारण होती है चलिए थोड़ा सा आप लोग देख लिए तब तक मैं आवाज वाज जेक कर लूँ कि विज्वल हूँ की नहीं चलिए इसका उतर करिए कोशन नंबर 34 कोशन नंबर 34 का फटाफट आप लोग उतर करिए अनेमिया क्वास्कियर या फिर हैपो थाराइड डिजम या फिर उप्रोक्त में से सभी चलिए इसका उतर करिए फटाफट उतर करिए कोशन नंबर 34 का तक मैं थोड़ा पानी पीलो जी आप लोग उतर बिल्कुस है यह बीजदा टरेक्ट आप्शन मैं पेइन काड़ा बीजदा करेक्ट आप्शन थीक है चलिए एक मेरा मेश्म भी होता है और चलिए यह बता ये क्वास्कियर और मेरा मेश्म जो होता है वो किस में होता है बलो में होता है série है यह आपको बताना है चलिए 35 number कहता है कि किस vitamin को ascorbic acid भी कहा जाता है ठीक है also known as ascorbic acid vitamin C, vitamin B, vitamin C या vitamin E चले, बताना आपको क्या बताना है ascorbic acid किसे कहा जाता है वो आपको बताना है question number 35 मैंने आप लोगों से भी पूछा था कि B का क्या chemical name है या रासानिक नम या scientific name या फिर C का क्या है, A का क्या है, K का क्या है, E का क्या है तो अगर आपको पता होगा तो इसका उत्तर आप बड़े असानी से दे पाएंगे question number 35 का ascorbic acid किसे कहा जाता है और तो vitamin C को कहा जाता है अच्छे एक बात बताईए सबसे अच्छा source जो होता है सबसे अच्छा जो source होता है स्रोथ होता है vitamins का, vitamin C का वो किस में होता है आवला में होता है यहाँ पर आपको option दिये जाएंगे आवला में होता है या फिर संत्रा में होता है या फिर अमरूद में होता है चलिए, इसका उत्तर आपको चैट बॉक्स में बताना है कि सबसे अच्छा richest source of vitamin C vitamin C किसमें पाय जाता है तो आवला संत्रा नारंगी आपको बताना है चलिए, question number 36 question number 36 में है कि कहता है कि the deficiency disease can be prevented by जो कमी से होने वाले रोग है वो रोका जा सकता है किसके द्वारा किसके द्वारा रोका जाता है लंबे समय तक खाना बना के केवाल फल खाके, केवाल सब्जिया खाके या फिर अच्छे पोशन मुले साथ के अच्छे पोशन के साथ most nutrient के साथ भोजन करना तो किस से हम लोग बच सकते हैं अगर हम लोग जो कमी के कारण जो बिमारी होती है वो किस परकार से हम उसे प्रिवेंट कर सकते हैं सनच्छन कर सकते हैं रोक सकते हैं चलिए तो कैसे कर सकते हैं उत्तर बदाए ये option पढ़के ही आपको लग रहा होगा कि इसका उत्तर जो है most appropriate वो कौन सा होगा 36 का फड़ा फड़ा उत्तर करिए तो आपको पता है कि इटिंग फूड वित गूड नुट्रेशन वेलू अगर आपके थाली में सबी परकार के चीजे हैं इसमें थोड़ा सा क्या है फूड के साथ साथ क्या है दोस्त फूड के साथ वेजिटेबल्स भी है कुछ नॉन वेज भी है कुछ भेज भी है कुछ घी भी है कुछ क्या है अच्छे नुट्रेश ड्राइब फूट्स भी है कुछ क्या है जूस भी है तो आप क्या कर सकते हैं कि जो रोग होती है कमी के कारान due to deficiency disease can be prevented या जो उससे होने वाले बिमारी को हम लोग क्या कर सकते हैं हम लोग बस सकते हैं तो किसके कारण अच्छे पोशन वाला खाना खाओ भाहिया और उसके साथ साथ अच्छे तरीके से भोजन करो ठीक है चली नेक्स सवाल के रहा हम लोग मोब करते हैं देंगू बुखार और इंफ्लूजा के कारण के उधारन है एड्स कोमन कॉल्ट देंगू फीवर इन इंफ्लूजा और एक्जाम्पल ओप किसका डिफेसेंसी डिजीज का इंफेक्सिय डिजीज का फिजियो लॉजिकल डिजीज का या नान इंफेक्शन डिजीज का कोशन समझ में है यह जो एड्स होता है न उसमें क्या एड्स हो गया या समायन सर्दी हो गया या देंगू बुखार हो गया या फिर इंफ्लूजा के कारण यह किसका उधारन है यह किसका उधारन है क्या मिन्स के कमी के कारण होता है किसी के कारण होता है या सारे रिक के रुप के कारण होता है या नान इंफेक्शन माने की बिना इंफेक्शन के कारण होता है यह आपको बताना है कोश्चन नंबर 37 का फड़ा फड़ा इसका उत्तर करिए 37 का फड़ा फड़ा उत्तर करिए चले तो ये जो बिमारी है आपको पता है AIDS AIDS को ही देख लो ना भाईया इसके बारे में नहीं पता हमें कुछ नहीं पता मैं अनून हूँ मैं नदान हूँ मैं ना समझ हूँ मैं आसिचित हूँ लेकिन जो लोग AIDS के बारे में पता है तो उनको पता कि भाईए ये तो ऐसे होती नहीं है ये कैसा रोग है संक्रामक रोग है ठीक है संक्रामक रोग है अनिकी infectious disease है और इसे आप क्या कह सकते हो communicable disease है अभी मैंने आप लोगों को बताया था ठीक है चलिए question number 38 कहता है निमलिखीत में से कौन सा vitamin जो होता है रक्त के ठक्के को जमने में मदद करता है चलिए vitamins A, vitamins V, vitamin D, vitamin K अभी मैंने आप लोगों को बताया था question number 38 question number 38 का चलिए तो सही उतरा आप सभी का vitamins K जो होता है ये जो क्या करता है help blood clotting में ये मदद करता है चलिए नेक्स सवाल के और हम लोग करें which of the flowing vitamins function as about hormone and visual pigment ठीक है क्या का नहीं समझ मैं है कौन से ऐसे vitamin hormone है जो दिरिस वरनाग अनि कि आपको देखने में दोनों के रूपों में कारे करता है thymine, retinol, riboflavin या folic acid ये सभी vitamins के अलग-अलग vitamins का ये chemical name है चलिए समझ मैं आया question कौन से ऐसे vitamin है या फिर hormone है जो की दिरिस वरनाग और दोनों के रूप में कारे करता है vitamins भी उसे आप कह सकते है, vitamin hormone भी और उसके साथ साथ भी क्या कह सकते है visual pigment कहा जाता है, तो कौन से vitamins को ये आप से पूछा जा रहा है question number 39, question number 39 का फड़ा-फड़ इसका उत्तर करिए तो आपको पता है, आपको पता है कौन से उत्तर होने चाहिए तो B is the correct answer, retinol, ये किसका नाम है, vitamins A का नाम है, ठीक है question number 40, which of the flowing vitamins is also known as nicer and plays a vital role in many digestive system, कहता है कि vitamin को niacin के रूप में भी जाना जाता है, और पाचन तत्र के कई कारों में ये क्या करता है, महतपून भूमी का निभाता है, कौन से vitamin B1, vitamin B2, vitamin B3, vitamins B12, चलिए, फड़ा-फड उत्तर करिए question number 40 का, question number 40 का, फड़ा-फड उत्तर करिए चलिए, थक तो नहीं गया ना अप लोग, अप लोग थक तो नहीं गया है, थकना मना है, थकना रुकना बिल्कुल मना है, और अंगराही लेना तो बिल्कुल भी मना है, दोस्त, चलिए, तो C is the right answer, vitamin B3, चलिए, इसका आप लोग हमें क्या बताईए, chemical name बताईए, थोड़ा सा आप लोग भी, आप लोग की mind का भी exercise हो जाए, थोड़ा सा जोड़ दूँ, ताकि आपके mind जो, आपके ये जो अस्क्लेटन सिस्टम में वो खूल जाए, ठीक है, चलिए, नेक सवाल 41 का, कहता है कि जो vitamin E की कमी से कौन सा रोग होता है, या फिर क्या होता है, soft bones हो जाते हैं, bleeding in gums हो जाते हैं, या weakness in muscles हो जाते हैं, या neurological disorder हो जाते हैं, I hope option आप लोगों को समझ में आ रहा होगा, कि कहता है कि the deficiency of vitamin E के कारण क्या चीज़ें होती हैं, ठीक है, आपके bones होंगे, क्या वो soft हो जाएंगे, कान की तरह, ऐसे, ठीक है, चलिए, फड़ा-फड उत्तर करिए इसका, 41 का फड़ा-फड उत्तर करिए, इसका जो सही उत्तर होगा, अगर vitamin E की आपके सरीर में, आपके body में कमी हो जाएगी, तो क्या हो जाएगे, आप weakness फिलोगा, weakness कहां पे फिलोगा भाईया, तो ये muscles में होगा, तो इस परकार से देखा जाए, तो C is the correct option, ठीक है, चलिए, ने सवाल क्यों आपको लोग मूब करते हैं, आपको पता है, जीरो थलेमिया के बारे में होता है, वो किसके कवी के कारण होता है, चारड़ लोग दिया गया है, चलिए, उत्तर करिये, प्पटा-पट उतर करिए, अप लोग, कोशें नबर 42 का, कोशें नम्बर 42 का, चलिए, तो सही उतर आपका क्या है, विटामिन्स A, इसका नाम क्या है, रेटिनोल, तिक है, कई सारे भाई हैं कई सारे इसके बेटे हैं उसके बारे में आपको नहीं पढ़ना जैसे आपने B1, B2, B3, B2, B12 यह देखा तो उतना कम से कम जाने के जौरत नहीं है लेकिन यह B and C और यह जो कीड़ा है ना कीड़ा अनि की कीड़ा या फिर जो कह लिजे के, E, D, A इनके बा I mean age the correct option चलिए, नेक सवाल के और हम लोग move करते हैं, which of the following is not an infection disease, इसमें से कौन ऐसे बीमारी है, जो की संक्रामक रोग नहीं है, संक्रामक रोग नहीं है, communicable disease नहीं है, बात खुमा फिरा के बोले, तो दो ही परकार के बीमारी होते हैं, जो बीमारी अपहलते है, communicable एक होते उसी को अलग अलग नाम दे दिया जाता है, जैसे कि आपका पैटनम कुछ अलग होते हैं, आपका वो जो नाम रखते हैं, वो मतलब समझे ना, वो अलग प्यार से कुछ बोलते हैं, आप उनको कुछ प्यार से अलग बोलते हैं, तो ठीक इसी परकाश जिते हैं, भी communicable disease ना को इधर-इधर तोड़ मरोर के रख दिया जाता है, लेकिन बात वो सेम है, ठीक है, बात वो सेम है, संत्रा खाओ या संत्रा का जूस पियो, जो उसको बैटाइमिन सापके शरीर को देना, वही देगा, तो ये बात आप लोग धियान में रखना, तो क्या कहता है, कि वीच प्लोइंग, नोट एंड, एंट, इसमें से कौन सा इंछेटन डीजीज, रोक नहीं है, डेगु, असकर्वी, टैफइड, या फिर काली, खासी, कोशेन नम्बर 43 का, फटा फट आप मizes, कोशेन नम्बर 43 का फटा फट उतर करिये, कोशिन नम्बर 43 का फटा फट उतर करिये, तो इसका जो असकरवी जो है वो सही है क्या है संकारमक रोक नहीं है communicable disease नहीं है चलिए आके बढ़ा जाए बिल्कुल सर काता है which of the following is the main cause of blindness in Chile and worldwide जो काता है अंधिबन का जो मुख कारण क्या है जो की पूरे विश्भर में है किसमें है बच्चों में ऐसे सवालों को तोड़ तोड़ पार्ण जिखिए गुलकोमा या फिर मोतिया बीन या प्रोटिन की कमी विटामिन ए की कमी कोश्चन नमबर 44 का कोश्चन नमबर 44 का फड़ा फड़ आपको उत्तर देना है उत्तर देए थके के क्या फड़ा फड़ उत्तर करिए इनर्जेटिक होके उत्तर करिए ठीक है और जो लोग ने जुड़े हुए है उनका एक बार तहे दिल से मैं स्वागत करता हूँ केरियर फाउंडेशन परिवार में केरियर फाउंडेशन के यूटूब प्लेटफॉर्म पे चलिए तो इसका जो सही उत्तर होगा वाइटेमिन A डिफिसेंसी के कारान ये कलन ब्रैनने सुरे पूरे विच सभर में अंदे का मुख कारण क्या है तो वाइटेमिन A के कारान ठीक है चलिए तो आपको पता है अप इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि वाइटेमिन जो A है कितना इन्पॉर्टेंट है जितना स्टार देना है आप इसे दे दिजिए तो वाइटेमिन A या फिर वाइटेमिन K और C ये तीनों काफी इन्पॉर्टेंट है सवाल आपको कहीं हर एक्जाम में देखने को मिलेगा कोई भी एक्जाम दो चपरासी का दो, पटवारी का दो या फिर UPSC का दो यहां से सवाल देखने को मिलता है और आपको पता है कि पोसन अभियान भी चलाया जा रहा है तो पोस्वन अभियान इसे ही कुछ चला जा रहा है ताकि कुछ पोस्वन को दूर करने के लिए और कुछ पोस्वन को दूर तभी कर पाएंगे जब आपको पता होगा कि कौन सब इस बच्चे को किस विटामिन की रिक्वार्मेंट है तभी आप उसे क्या कर सकते हो खतम कर सकते हो चलिए कोशन नंबर क्या है 45 काता कि एमाइक्जोसालीन या डायओक्सिलाइन या एजरिथोमाइसीन और पैलिसीन आर सम एक्जामपल ओप ये तीन दवाई का नाम है एमो एमोक्सिसीलीन या फिर डायक्सोसिलीन या एंजरिथो माइसीन या पैलिसीन किस परकार के उधारन है बेक्ट्रिया है रोग जोवानू है एंटिबाइटिक्स है ठीका करन है इंग्लिस में पढ़िए इसको छोड़िए एंटिबाइटिक्स ठीक है एंटिए एक होता है एंटिजन और एक होता है एंटिबाइटिक्स चलिए ये आप लोग याद रखिएगा कोशन नमर्फोर्टिसिक्स निमलिखित में से कौन से घटकर हमारे भोजन में परभूख पोसतत है सबसे मेजर निट्रेंट्स है किस क्या है कार्बोहेटर लेपीड प्रोटिन बिटामिस और खनी या उप्रोक्त में से सबी कोशन नमर्फोर्टिसिक्स का चलिए फटाफ़टिस का उतर करिए जी बिल्कुल सही है दोस्ट आप लोग सही उतर करें डीज दा राइट एंसर डीज दा राइट एंसर ओल अब दी एवब्जो है ठीक है आप अगर चाहते हैं कि घटक है परमुक्सरोथ है किस के पोशक का तो आपको कार्बोहेटर भी लेनी है लेपीड प्रोटिन भी लेनी है यहां पर मानों सरीर नहीं पूचा था पूचा था मेजर न्यूट्रेंस आवर फूट क्या होनी चाहिए यहां पर आपको बूजो के बारे में पूच रहा है किसके बारे में पूच रहा है यह बूजो के बारे में आपसे पूच रहा है चलिए तो इसका उत्तर बताईए, proteins, vitamins, minerals या both A and B चलिए, फड़ फड़ इसका उत्तर करिए, question number 47 का question number 47 क्या कहता है, कि मानों सरीर के विकास और रखरकाव के लिए निमलिखित में से कौन सा nutrient बहुत ही आविस्च है तो आपको पता है कि proteins जो है और vitamins जो है यह हमारे सरीर के लिए, हमारे सरीर के ग्रोध के लिए काफी एहम चीजें होती है काफी एहम चीजें होती है, तो इस परकार से देखा जाए तो A और B जो है, वो correct option है, ठीक है, चलिए question number 48, which of the flowing food components given give energy to our body कौन सा component जो है, वो हमारे सरीर को क्या करती, energy देती है चलिए, तो वो आपको बताना है protein, vitamins, खनीज, carbohydrate, तो इस में से कुछ तो option ऐसे ही element हो जाएंगे, carbohydrate energy देती है, पता नहीं, खनीज देती है क्या, पता नहीं, vitamins देती है क्या, पता नहीं, प्रोटीन देती है क्या, पता नहीं, चलिए, तो आपको उतर करना है 48 का फड़ा फड़ा उतर करना है, ठीक है चलिए, फड़ा फड़ा उतर करिए जी, आप लोग अच्छा खागे ना, बाई साब कार्वो हैट्रेडी ही होगा, ठीक है, कार्वो हैट्रेडी क्या है, हमारे सरीर को क्या करती है, इनर्जी देती है, आपने अभी तो देखा, आप प्रोटीन और विटामिस क्या करते हैं, यह हमारे सरीर को ग्रोध करते हैं, क्या करते हैं, ग्रोध करते हैं, तो यह तो आपको पता होना चाहिए, कि इनर्जी देने का मुख रूप किसका काम है, अगर आपक काम करते हैं office हो या कहीं पर job करते हैं service करते हो तो जब आप office आते हैं तो एक बात बताइए आप क्या खाते हैं या फिर क्या बोलते हैं या बहुत जोर से भूक लगी है मम्मी हो या वाइफ हो या फिर सिस्टर हो जिनको भी क्या बोलते हो आप कि या बहुत जोर भूक लगी है फटाफ़ट खाना लगा फटाफ़ट खाना लगा आप यह नहीं बोलते हो कि फड़ा-फट ड्राइफ फूट दो या फिर फड़ा-फट हमें जूस दो तो only one source of our energy in body, that component is carbohydrate, ठीक है, तो ये तो ऐसे ही खतम हो जाता, खनीश तो होगा नहीं, तो आप लोग को, अपने सवालों पे, अपने सवाल के उत्रों पे stable रहना सीखे, ठीक है, चलिए, कोई बात नहीं, कहता है निमलेखीत में से कौन सा खाद परदास, जो आहार जो fiber परदान करता है, ठीक है, provide dietary fibers, कौन दाल से fiber मिलती है हमें, पूरे अनाज से मिलती है, फल और सबजय से मिलती है, या उपरोक्त में से सभी से मिलती है, question number 49, चलिए, फड़ा-फट इसका उतर करिए, question number 49, जी, बिल्कुल सही है, D is the right answer, all of the above से हमें क्या मिलती है, फाइवर्स मिलती है, चलिए, इसलिए काते है कि जब आप पल्सेस खाते हो, पल्सेस जब खाते हो, आप तो क्या खाओ, पल्सेस में वो लगे रहने चाहिए, क्या बोलते हैं उसको यार, छिलके रहने चाहिए, और आपको पता कि vitamins E को क्या कहा जाता है, beauty of vitamins कहा जाता है, beauty, vitamins भी कहा जाता है, तो ये भी सवाल में पूछा जा सकता है, डिपेंड करता है, कि which type of your face competitive exam, ठीक है, चलिए, तो आज के लिए आदसर तक ये है, ठीक है, उसके बाद हम लोग एक मिनेट का ब्रेक लेंगे, पान उत्पाद जो है, जो पासू प्रोटीन का सबसे अच्छा स्रोथ होता है, दूद, लिया फीर, अंडा, पनीर, उप्रोक्त में से सभी, question number 50 का फटा-फट आप लोग उत्तर करिए, पासू से मिलती है, क्या मिलती है प्रोटीन, और प्रोटीन क्या होती है, सबसे अच्छा स स्रोथ होता है, वो क्या है? तो आपको पता है, D is the right answer, दूद भी हमें जानवर से मिलते है, सौरी, पसू से मिलते है, अंडा भी उसी से मिलती है, पनीर भी कहीं न कहीं, किसका बाइप्रोट कहीं, कहीं न कहीं, दूद का बाइप्रोट का पनीर हो गया, या फिर आप घी की बात कर लीजे या फिर और कुछ मखन-वखन का बात कर लीजे तो इसका किसका बैप्रोडक्त है पसू का और पसू में से किसका दूद का ठीक है चली तो एक मिनट का आप लोग ब्रेक लीजे ठीक है अफ जब यू जश्ट ए सकेंड आप लोग पानि-वानी ले लिजे बोतर प्रवार्ट और पास में पचास सवाल और बाकी है और फटाफ नोग इसको भी दिल करेंगे चलिए मैं भी तोड़ा पी लेता हूं कि अगर चलिए चलिए टैन आप हो किया अब स्टार्ट करा जाए जी सर बिल्कुल इनर्जेटिक के साथ और एक बार फिर से में आपका सभी का स्वागत करतों केरियर फांडेशन परिबार मेरे घंश्न मित्रों चलिए स्टार्ट करा जाए 50 नंबर 50 हम लोग कर चुके है 50 सवाल हम ल तो कहता है विच अफ दा फ्लोईंग मिलन्स फंशन भाइ बिल्डिंग और स्ट्रोंग बॉंस एंड टीथ हमारे बॉंस और टीथ को मजबूत करने में से किसकी एहम फुमी का या फिर कौन दातों का निर्मान के कारिक करता है ठीक है कौन सा खानीच मजबूत करने के लिए किसको हड़ी का और दातों को तो आपको आयोडीन, कैल्सियम, आयरन, सोडियम यह काफी असान सा सवाल है I hope यह बन जाएंगे आपसे यह आपसे बन जाने चाहिए चलिए मैं वेट कर रहा हूं I am waiting your answer please give me first reply okay तो 20 ता correct option कैल्सियम जो है वो क्या होते है जो दूध और अंडो और मांस मचली में जो होती है वो क्या करती है हमारे बॉन्स को और हमारे दातों को मजबूत करने का कारिक करती है चलिए question number 52 का question number 52 का फटा फट उत्तर करिए चलिए तो एक जो में एक जो होता है अंडा जो होता है वो सब के लिए resource होता है proteins के लिए भी resource होता है vitamins के लिए भी resource होता है और मिलन्स के लिए तो जब ये तीनों सही हो जाएगा तो D is the right answer ठीक है D is the right answer question number 52 question number 52 चलिए आगे बढ़ा जा 53 number 53 में कहता है कि which of the following food components does not provide any nutrients इसमें से क्या है ये चार options में क्या है जो कि हमारे सरीर को बिल्कुल भी नहीं nutrients प्रोबाइट करती है तो milk, water, fruit juice ये vegetable soup चलिए फड़ा फड़ा उतर करिए कि इसमें से कौन से ऐसे चीज है जो हमारे सरीर को बिल्कुल भी nutrients नहीं देती है निकि पोसक तद्व परदान नहीं करती है चलिए फड़ा फड़ा उतर करिए तो आपको पता है ये तोड़ा tapish mode है mistake कर दिये तो पानी पानी जो है न ये पानी as to what ये हमारे सरीर को कोई भी nutrients provide नहीं करती है चलिए आगे बढ़ा जाया चलिए पानी से अगर बात आया पानी से अगर आया एक सवाल तो मैं एक सवाल आप लोगों को दागी देता हूँ और सवाल ये है कि ये बूजो के सरीर में कितना percent पानी होता है what percent of what percent of water in our body चलिए आप लोग चैट बॉक्स में इसका उत्तर बताईएगा कि what percent of water in our body जब पानी के बाता है तो मैं परता ही देता हूँ चैट लिए प्रोशन नमर 54 54 में क्या गाता है कि कौन ऐसे food items है जो बेस सोर्स है plant proteins का नहीं समझे समझाता हूँ कौन ऐसा proteins है ठीक है यह कौन ऐसा खादपरदाथ है जो कि कहां से आता है वनस्पती से आता है कहां से आता है plant से आता है चार्च option है egg, milk, legume, cheese यह तो ऐसे ही कर जाएगा यह यह तो काफी आसान सा सवाल है नी 54 का फटाफट सही उतर कर यह तो आपको पता legumes जो होता है वो कहां से आते है दाल से आते है ठीक है दाल अनिकी फलिया से और फलिया कहां से आता है वनस्पती से अनिकी plant से चले है चाता है कि which of the flowing food components in rich in fat इसमें से कौन से food में सबसे अधिक fat पाया जाता है ठीक है rice and maize, milk, egg and beans, butter, cheese and oil none of the ever 55 का फटाफट आप लोग उतर करिये 55 का फटाफट आप लोग उतर करिये क्या पूछ रहा है rich in fat कौन से food आप लेंगे जो सबसे अधिक fat आपको मिलेगा तो आपको पता है कि यह सीजदा क्या होगा correct option butter खाईए cheese खाईए और oil खाईए तो आपको fat अधिक तोंद देखने को मिलेंगे इधर उधर मांस निकलेगा ठीक है चलिए question number उसका जवाब देना ठीक है जिन वाटर वाला विच अब दा फ्लोइंग एस्टेटमेंट फोल्स एबाट दा नीट्रेंस इन मिल्क जो मिल्क में जो नीट्रेंस फाई जाता है उसमें इसमें से कौन सा कथान गलत है फॉल्स है क्या है दोस्त फॉल्स साटना है ठीक है milk is good source of calcium, milk is good source of protein, milk is good source of vitamin C या फिर milk is good source of vitamin D हिंदी भासी वाले लोग नराज मत होईएगा हिंदी भासी मतलब उन लोगों के लिए मैंने double bilingual कर दिया है चलिए फटब फट उतर करिये 56 का फटब फट उतर करिये इसका जो सही उतर होगा वो कौन सा होगा दोस्त? C is the right answer, ठीक है milk के जो होता है good source of vitamin C, protein का तो होता ही नहीं है ठीक है, लेकिन होता है, लेकिन सबसे अधीक पूछाएदार है, ठीक है nutrients is milk, false के बारे पूछाएँ, ठीक है, vitamin C इसमें होता है, milk is good source of vitamin C, चलिए फटब फट, क्या false statement के लिए बूरा है, ठीक है, तो बाकी चीज़ें होती है, लेकिन vitamin C नहीं होती, vitamin C किसमें होता है, संत्रा में, ठीक है, जिसका नाम क्या है, ascorbic acid, चलिए ascorbic acid, kawa हो गया, lemon हो गया, orange हो गया, and tomato, rich in, इसमें क्या पाया जाता है, यह तो आसान सा सवाल है, तुरंद करिए इसका सवाल, 57 का, see the right answer, चलिए, आगे बढ़ा जाए, बिल्कुल सर, potatoes, cereals, beans and pulses, oats are rich in, अभी सवाल में confuse मत करना है, ऐसा मत सोचना कि सवाल सेम है, सवाल सेम नहीं है, यहाँ पे कुछ दूसरा है, और यहाँ पे कुछ, 58 का कुछ दूसरा है, potatoes हो गया, aloo हो गया, beans हो गया, दाले हो गया, जैस कैसे घंधी कि alley, इसमें क्या होती, protein, vitamins, channel, carbohydrates, घंधीं, घंधीं, क्या होता है, अभी सेमें, क्या होता है, चलिए, कोईश्यन नमबर, 58 का फड़ा फ़ट उत्तर करिये, आप लोग उत्तर करिये, 58 जी आपका उतर बिल्कुल सही है कार्बो हैटे ठीक है क्या है कार्बो हैटे जो है वो बिल्कुल सही है और ये सब चीजे किसमें पाए जाती है प्टाइटो, शिरियल, पलसे, ओर्ट्स में ठीक है और जो आप खाते हों नो इसमें carbohydrate पाए जाता है चलिए जो कि इनर्जी का काफी मस्ट अच्छा स्रोथ होता है Which of the flowing is component of food Food का क्या component है वसा, फाइबर, पानी या उप्रोक्त में से कोई नहीं Fairs, Fibers, Water या None of these Question number 59 Question number 59 का फटफट आप लोग उत्तर करिए Question number 59 Question number 59 का फटफट उत्तर करिए चलिए, तो इसका जो सही उतर होगा D is the correct option ठीक है चलिए, आगे बढ़ा जाए सवाल को देख लीजी, एक बढ़ क्या कह रहा था कि यहां पे सवाल क्या है Which of the flowing is not component of food Food का कौन सा component नहीं है Fats, Fiber यह वाटर यह सब है क्या नहीं, ठीक है तो प्रोक्त में से को ही नहीं Question number 60 आपके स्किन पर यह रहा और क्या पुछा जा रहा है कि the most significant incision million required for our body जो सबसे आविस्तक होता है आविस्तक सबसे महत्पून होता है वो कौन सा खरीज होता है Iron, sodium, calcium या all of this चलिए, Fiber फ़र इसका 60 का Fiber उत्तर करिए चलिए, उत्तर करिए दोस्त Fiber फ़र उत्तर करिए इसका जो सही उत्तर होगा D is the right answer ठीक है D is the right answer आगे बढ़ा जाए, बिलकुछ सर चलिए Which of the flowing are basic categories of chemical saling found in multicellular organism नहीं समझ मैं है कहते हैं इसमें से multicellular मतलब आपको पता है कि sal जो होता है वो दो टैप का होता है एक multicellular होता है दूसरा unicellular होता है तो मुल्च सरेनिया क्या है जीवों में पाय जाने वाला रसानिक संकेतों में से multicellular उसे क्या कहते है paracin sylin कहते है autocrine sylin कहते है या endocrine कहते है या उप्रोक्त में से सब ही 61 का फड़ा फट आप लोग उत्तर करिए निम्लिकित में से कौन से बहु कोशिकी है जीवों में पाय जाने वाले रसानिक संकेतों का multicellular क्या है multicellular basic categories है तो इसका जो सही उत्तर होगा वो D is the right answer endocrine, autocrine, paracin सब के बारे माप लोगोंने पढ़ा होगा चलिए आगे बढ़ा जाए question number 62 cell जो है वो क्या है cell singling क्या है ठीक है अभी आपने देखा था intercellular, intercellular दोनो A और B या उप्रोक्त में से कोई नहीं चलिए फटा फट बताइए cell क्या है cell singling क्या है question number 62 का आपको उत्तर बताना question number 62 का फटा फट आप लोग उत्तर बताइए तो इसका जो सही उत्तर होगा C is the right answer A and B intercellular intercellular और intracellular ठीक है चलिए नेक्स सवाल के रहा हम लोग भूब करते हैं which of the flowing singling is involved in parasite singling नहीं समझेए कि इसमें से कौन सा parasite singling है जो की समिलित है chemical singling synaptic singling या hormonal communication या auto stimulation of cell चलिए cell का auto stimulation चलिए फटा फट इसका उत्तर करिए question number 63 का आप लोग question number 63 का फटा फट आप लोग उत्तर करिए चलिए तो इसका जो सही उत्तर होगा इस दा correct option ठीक है चलिए आगे बढ़ा जाए which of the flowing statement true about cell singing आड़ी कि cell singing इस परकार से अगर देखा जाए तो क्या है important है इसके बारे में आप लोग जान लिजे ठीक है cell singing के बारे में important है तो आप लोग इसके बारे में जान लिजे कहता है कि cell singing के बारे में कौन सा कथन क्या है सत्त है कौन सा कथन सत्त है अब देखिए पौधों में cell singing phyto hormone के माध्यम से होती है माणो रोगों के संदर्ब का अध्यान करने के लिए cell singing का उपयोग किया जाता है या फिर cell singing का उपयोग जिव की कोंसिकाओं के बीच signaling का अध्यान करने के लिए किया जाता है या उप्रोक्त में से सभी question number 64 question number 64 का फटा फट आप लोग उत्तर करिए मैं अगर इमेज दिखा पाऊँ तो आप लोग को तब तक आप लोग उत्तर करिए मैं देखता हूँ अगर कुछ मिल पाए मेरे खाजाने में तो मैं दिखा दूँगा यह दिखें देख पा रहे हूँ गे आप यह कोई सेल है यह कैसा है सेंडिंग सेल है ठीक है यह कोई सेल है इसका कुछ भाग कटा हुआ है कुछ भाग क्या क्या हुआ है कटा हुआ और इसको आके यहां पे क्या करना है सॉरी ठीक है इसको आके यहां पर क्या होना है फीट होना है तो इसे क्या कहेंगे रेसेप्टर कहेंगे इसे क्या कहेंगे लेगेंड कहेंगे यह आपका टार्गेट सेल टार्गेट सेल किसे कहते हैं यह जो आप बुंदबांदी देख रहे हैं यह जो बुंदबांदी उसको यहां पर फीट होना, अगर यह फीट नहीं हुआ तो नॉन रिसेप्टराल लेंगेट कहते है, ठीक है, बाकी चीजे अगर मैं दिखा पाऊंँ आप लोगों को, देखिये, देखिये, क्या कहता है, In biology, cell signaling or cell communication is ability of cell to receive process and transmit signal with the environment and with itself. Cell signaling एक ऐसा process है, एक क्या है, ऐसा communication process है, जिसके अंदर एक योगिता होता है, ability होता है, विद्ट को receive करने के लिए, उसके परिकिरिया करने के लिए और उसे transmit signal कर सिंगल से देने के लिए, इनवार्मेंट and with itself अपने के लिए या वातावरन के लिए, तो समझ में है, अगर दिखा जाए, तो सेल से बात करने के लिए एक चीज़े एक कोमलिकेशन है, सरियंत्र है, जो की क्या होता है, ability of to sell receive, सेल को receive करना है, उसको process करना है, उसको transmit करना है with its environment, अपने environment में या अपने आपमे, ठीक है, तो यह आप लोग याद रखेगा, चलिए 64 का फटाफ़ट इसका उतर करिए यह बार बार मैक हमें डिस्टब कर रही है फटाफ़ट इसका उतर करिए question number 64 का question number 64 का फटाफ़ट उतर करिए तो 64 का जो होगा वो D is the correct answer all of the A-bub अभी आपको मैंने बताया कि यह क्या करता है यह जो क्या करता है वो यह फाइटो हार्मोन के माध्यम से होता है यह भी मैंने बताया यह क्या करता है इसके अध्यान किया जाता है मानो रोक्यागो का अध्यान किसके माध्यम से किया जाता है सेल सिंग्लिंग के लिए किया जाता है यह सेल सिंग्लिंग का उपयोग जिव को सिकाओं के बीश सिंग्लिंग का अध्यान करने के लिए तो टीनो स्टेटमेंट से ही है इस परकार से इस दिरिश्टी कौन से क्या होगा इस दा करेक्ट ओप्शन question number 65 आपकी स्कीन पर ये रहा निवलिखित में से कौन सा संकेत अनुबाय संकेतन के लिए उप्योग नहीं किया जाता है इंगल से पढ़िए flowing molecules is not used to extra cellular signaling के लिए autocrine, endocrine, cyclic AMP या non of the above ये MP का full form आप लोग लिख के बताईए ठीक है चलिए इसका उतर करिए 65 का फटाफ़ट आप लोग उतर करिए फटाफ़ट उतर करिए चलिए इसका उतर करिए फटाफ़ट उतर करिए आप लोग तो इसका जो सही उतर होगा C is the correct option ठीक है 65 का क्या होगा C is the correct option cyclic AMP AMP का full form आपको लिख के बताना है Question number 66 Which of the flowing signal molecule does not interact with the cell surface receptors अभी मैंने आपको दिखाया कि इनिमलिकित में से कौन सा signal अनुसेल है जो कि सता receptor के साथ बाचीत नहीं करता है उसे क्या कहते हैं Insulin, Gastrin, Glucosin या Testron चलिए, फड़फट इसका उतर करिए 66 का 66 का फड़फट उतर करिए तो आपको पता है उत्तर प्रस्ण को पढ़ते ही आपके मन में बूजोने एक बत्ती जगाई होगी बूजोन एक बत्ती जगाई होगी कि बाइसाब सब कुछ तो समाझ में आ रहा है और फिमेल में कौन सा हर्मून्स रिलीज होता है Testron या Testron चलिए, which of the flowing G-protein क्या होता है? G-protein के दिरिष्टी से नियमन का में भाग लेता है ठीक है? इसको इंगलिस Regulation in Vision Vision में कौन सा protein हो है या G-protein है जो कि किसका भाग है आपका Vision करने में दिखाई देने में Golf या G-protein या GS-protein या G-Q-protein Question number 67 का फड़ फड़ आप लोग उत्तर करिए अभी आपको मैंने एक image दिखाया था Meta phase, Enna phase, Telo phase, Pro phase उसमें कहीं G-1 आता है G-1 आता है वो आपको बताना है कोई भी sale होता है कोई भी sale होता है अगर उसको division करना है तो S-1 में जाता है अगर division नहीं करना है तो G-1 में जाता है अनि कि कोई भी sale को division करना है तो D-D और नहीं करेगा तो G-1 इस परकार से इसका जो right option होगा G-I family G-I कह लिजे या G-1 ठीक है तो यह आप लोग बाके detail में आप लोग पढ़े होंगे biology में ठीक है चलिए आगे बढ़ा जाए कहता है कि वही सवाल फिर आ गया antigenity उतेजना आनि कि the signaling pathway evolved by T lymphocytes लिंफोसाइट होते हैं और ये आपको बीमारी से related है आपको जो malaria उललिया होता है तो आप देखे होंगे कि लिफोसाइट चेक कराया जाता है कि दुबारा पीछे किया जाना वाला signaling mark क्या है और कि response to antigenic stimulation is क्या है कौन सी होती है कैसे होती है टेश्ट इंडो क्राइन सिंग्लिंग होती है या पेरसीन होता है या जक्स्टा क्राइन होता है चलिए प्रफट जक्स्टा क्राइन ठीक है जक्स्टा क्राइन के दुआरा चलिए कोशन नबर 68 का फ्रफट आप लोग उत्तर करिए ठीक है तो इसका जो सही उत्तर होगा ठीक है एनिमल केरिड आउट बाई क्या होता है फट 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 इसका उत्तर बताईए तो कोशन नंबर 69 का आपको उत्तर करनी है 69 का तो D is the right answer सभी चीजे होती है ठीक है सभी चीजे होती है कोशन नंबर 70 how many types of sales seeking are there sales seeking में कितने परकार के होते हैं 4, 5, 7, 8 ठीक है तो sales seeking आपके लिए काफी important है मैं इसे important mark कर देता हूँ ठीक है जितने भी fact मैंने इसके बारे में बताया थोड़ा बहुत आप भी थोड़ा अपने mind को खोलिए search कीजिए और इसके बारे में सारी जनका चार इस दा राइट एंसर ठीक है चार इस दा राइट एंसर ठीक है यह इस दा correct option अनिकी चार किसमें option में A, B ठीक है चलिए आगे बढ़िए कता है which of the flowing statement true about the paracrine messenger molecules आपको पता है एक mRNA होता है messenger RNA protein RNA तो यहाँ पर किसके बारे में पूछा है MRNA के बारे में अनिकी mRNA molecules के बारे में पूछा है ठीक है किसके बारे में पूछा है molecules के बारे में पूछा है तो आपको बताना है चार उप्सन दा messenger molecules are large जो messenger molecules होता है वो large होता है, short होता है, stable होता है, unstable होता है, question number 71 question number 71, अगर आपने थोड़ी पहुत biology पढ़ा होगा, या 9 या 10 या 11 या 12 या 8 में, तो आपको पता है कि messenger RNA जो होता है, वो unstable रहता है, ठीक है, unstable रहता है, stable, short, large नहीं होता है, जबकि messenger मतलब क्या message पहुंचाना, A से B तग ले जाओ भाहिया, A से B तग ले जाना हो कि कब कौन सा hormones आपको release करना है, कब कौन सी बाट के, अच्छा नाखुन बना, नाखुन कार लिया, पढ़ाना है, तो messenger जाता है, तो message करने के लिए, unstable कैसे रहेगा, unstable होगा, ठीक है, आगे सव करते हैं, which of the following messenger molecules are derived from arcyonidic acid, क्या होता है, arachidonic acid sprapt होता है, ठीक है, निमलिखित में से कौन सा संदेश वाहक वनुज होता है, यह arachidonic acid होता है, यह कैसा होता है, अस्टराइड होता है, कार्टिकोाइड होता है, या तर्पेंड्राइड होता है, या इकोसेड नाइड होत होता है, जो आपकी कौन से आरेने में होती है, मेसेंजर आरेने में जो acid होती है, वो कैसा होता है, ऐसा होता है, ठीक है, चले, कोशन नमबर 73, करता है, जी प्रोटीन जो होता है, जी प्रोटीन में यूगमित में रिसेप्टर जो होता है, रिसेप्टर मतला प्राप्त करता जो होता है वो कितने transmembrane में alpha hellis मज़ूद होता है नहीं समझें जो मान के चलो ये क्या है DNA है ये DNA में कितने receptor जो transmembrane alpha है hellis कितने मज़ूद होते हैं कितने उपस्तित होते हैं 2, 4, 5, 7 question number 73 का आपको उत्तर करना है तो इसमें जो सही उत्तर होगा साथ cytosine होते हैं ठीक है ये चार क्या है चलिए 74 का esteroyids, biological active organic compound, जो esteroyids होते हैं वो क्या होते हैं बाइलोजिकल compounds होते हैं, active organic compound होते हैं आप derived from उसे कहां से प्राप्त किया गया है ठीक है कहां से प्राप्त होते हैं हार्मोन से chemical से, cholesterol से, या वो सीज़ दा, राइट एंसा केल स्टोर, एक मिनदर दोस्त मैं थोड़ा पानी पी लिए हूँ, गलस हूँ चलिए आगे बढ़ा जा, 75 का आपके अस्किन पे ये रहा लेवलिखित में से कौन सा signaling, signaling आप लोग पाल लेना दोस्त, जितने भी काफी अच्छे opportunity है, salary भी अच्छी खासी है अगर आपको सच में जॉब चाहिए, सच में service है, जादे competition अधिक competition ही नहीं है भाई साब अधिक competition ही नहीं है, तो थोड़ा सा अगर आप मेहनत करेंगे, तो exam को आप क्रेक कर सकते है, 75 का आपके शन्रीन पर यह रहा, स्क्रीन पर यह रहा कि सगली अलूसरल तंत्रिका परतिवीम द्वारा उप्योग किया जाता है क्या उसे क्या कहते है, प्रोटीज कहते है nitric oxide, G protein या neurotransmitter, चलिए neurotransmitter 75 का आपको उत्तर बताना है, तो आपको अगर थोड़े सा ध्यान होगा, तो option में ही आपके उत्तर छिपे हुए है, G protein के बारे में ऐसा हुगा नहीं, ऐसा नहीं, तो क्या होगा आपका neurotransmitter होगा ठीक है, चलिए culture number 76, 76 का क्या है which of the flowing statement, true about G protein के बारे में कौन सा statement, सही है, चार statement में पढ़िए और उत्तर दीजे, ठीक है, थोड़ा आप लोग भी पढ़िए, 76 का, 76 का फड़फड उत्तर गरिए आप लोगों पढ़ लिया होगा G proteins are involved single cascats, ऐसा तो मैंने, ऐसा होता है क्या, पता नहीं G proteins, G protein जो है, become activated यहाँ पे क्या है, become activated when bound to GDP या guanine nucleotides आपको मैंने अभी बताया था, कि चार परकार के nucleotides फाय जाते हैं तो guanine nucleotides regulate G protein, अनि कि जो G है वो किसके साथ G protein regulate करता है, या फिर non of the above, यह जो चार nucleotides होते हैं, यह चारो का आप लोग को क्या करना है, चारो का function आपको देख लेना है, ठीक है, तो यहाँ पे जो सही उतर होगा, B is the right option, ठीक है, आगे बढ़ा जाए, बिल्कुल सर, काता है, बीच आप दा फ्लोईंग is a cell surface receptor cell surface जो है, वो receptor किसे कहते हैं, अभी ग्राहक, अभी ग्राहक मतलब लेने वाला, ठीक है, कहता है, इंजाम linked receptor, G protein linked receptor, iron, iron channel linked receptors, या फिर all of the Ava, question number 77 का आपको बताना है, G protein के बारे में बताना कौन सा कोसिका सता अभी ग्राह है, तो इसमें जो सही उतर होगा, D is the correct answer all of the Ava, ठीक है, चलिए, आगे बढ़ा है जाओ, बिलकुर कहता है कि which of the following statement true about sales singing, ये यार बहुत सवालों, बहुत एकसामों में पूछा गया है, इसे जितना star आपको देना है, दे दो, ठीक है, जितना star देना है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, सारे star दे दो और इसे CTM कर लेना, this would be commentated to memory, क्योंकि sales singing से सवाल पूछा, अब असान सवाल का गलत आ रहा है, तो age दा correct option, अभी मैंने बताया था, ये multi-cellular organism होते हैं, cell communication using hormones होते हैं, चलिए, question number 81, sorry, 979, the hormones also called the legal and consider as, जो कहता है, hormone जो होता है, लिगेंड होता है, उसे क्या कहा जाता है, और उसको क्या माना, कहा क्या जाता है, और माना क्या जाता है, ठीक है, वो कहाना पहला संदेश्वाहक, दूसरा संदेश्वाहक, ये भी दोनों या उप्रोप्त में से कोई नहीं, जो लिगेंड है, उसे क्या, जो hormone जिसे, hormones को आप क्या कह सकते हैं, लिगेंड भी कह सकते हैं, एक नया कुछ लोगों का सही, कुछ लोग गलत, कोई बात नहीं है, आप लोग यहां पर गलत करने, कोई बात नहीं है, एकजाम में गलत मत करना, दोस्त, एज़दा, राइट एंसर, फ़स्ट मेसेंजर कहा जाता है, ठीक है, चलिए, माना जाता है, वीच अब दा फ्लोइंग, हार्मोस रिक्वाइड एस सार्फेस रिसेप्टर, फोर इट्स एक्षन, जो सार्फेस रिसेप्टर होता है, उसको एक्षन के लिए, कोई किसकी आवेसकता होती है, एडलीन का, प्रोजेस्टोन का, ग्रोथ फेक्टर का, अलबदी, आप लोगो उतर होगा, एडलीन, ठीक है, चलिए, देखें, इंगलिस, हिंदी, दोरों में सेम है, भाई साब, इसलिए हिंदी वाले लोग, नराज मत होईएगा, इसलिए मैंने बैलेंग्वल लाया, ठीक है, चलिए, कुछ ऐसे साइन्टिस्ट का नान, कुछ ऐसे साइन्टिफिक ने इस परकार का एक सवाल और करा गया था, यह प्रिवेस सवाल है, ठीक है, यह क्या है, दोस्ट, प्रिवेस सवाल का टाइप का है, तो चलिए, इसका उत्तर करिए, फटफट इसका, उतर करिए, 81 का, तो अभी आप लोगों ने देखा, पैरा, सारी, ओटो क्राइन, एंडो क तो इस परकार से D is the right option ठीक है चलिए आगे बढ़ाजा बिल्कुल कोश्चन नंबर 84 सेल सिग्लिंग क्या है सेल सिग्लिंग क्या है यह पी वाई क्यू सवाल है यह मत कहना आप लोग कि यह रिपीटेड है रिपीटेड नहीं यह पी वाई क्यू पूछा गया सवाल है चलिए सेल सिग्लिंग क्या है 82 का फटाफ़ट आप लोग उत्तर करिए 82 का फटाफ़ट आप लोग उत्तर करिए 82 का फटाफ़ट उत्तर करिए तो आपको पता है यह दोनों पर टाप को होते हैं बोट A और B चलिए कोश्चन नंबर 83 कोश्चन नंबर 83 आपके अस्किन पर यह रह कि signaling सामिल होता है किसमें पेरा क्राइन signaling में कौन सा signaling सामिल होता है हार्मुलत संचार होता है या सेल का ओर्डोट। अस्टिमिलेशन होता है चलि, a question number 33 तो अभी आपने इसका उतर क्या करा था chemical signaling करा था ठीक है चलि, 84 का फटा फट उतर करिए 84 which of the flowing statement true about sales signaling sales signaling के बारे में कौन सा सही कद्धान है अभी आप लोगों ने करा था यह previous year सवाल है तो I hope इसको आप काफी असानी से deal कर पाएंगे चलिए फटा फट इसका उतर करिए तो अभी आपने देखा था all of the ever question number 85 which of the flowing single molecules is not used for extracellular signaling चलिए यह भी देखे previous year सवाल है फटा फट उतर करिए और अभी आपने इसका उतर क्या करा था cyclic AMP करा था तो C is the right answer C is the क्या होगा दोस्ट? right answer चलिए नेक सवाल के और हम लोग भूब करते हैं यहां से आम लोग previous year सवाल कर रहे हैं ठीक है यह आप लोग ध्यान में रखिएगा निलिखित में से कौन सा flowing single molecule जो होता है वो does not interact with the cell surface receptor ठीक है insulin, gastrin, glycogen या फिर testosterone तो आपको पता है अभी आपने क्या इसका उत्तर करा था फड़ा फट इसका उत्तर करिए 86 का अभी आपको पता है यह क्या है testosterone ठीक है चले आगे बढ़ा जाए बिलकुल सही सर which of the following G protein tax part in the regulation of vision वीजन के G protein जो है दिरिष्टी के नियमन में भाग लेता है लोग G परिवार, GS परिवार या GQ परिवार चलिए फटा फट उत्तर करिए अभी मैंने कुछ figure के माधियम से बताया था कि G1 में जाना है तो ठीक है और अगर नहीं फेटी करना है तो कौन से फेज में जाएगा अभी मैंने बताया था चलिए 87 का फटा फट उत्तर करिए तो GI family B is the correct option आगे 88 88 में क्या है the signaling pathway followed by T lymphocytes in response to antigenic stimulation is क्या है ठीक है चलिए इसको भी अभी आपने पढ़ा था तो आपको दिकत तो नहीं होनी चाहिए फटा फट उत्तर करिए 88 का तो C is the right option autocrine signaling बिल्कुल सही है इसी परकार ध्यान से पढ़िएगा ठीक है 89 अब लोग सेशन के अंतिम छोड़ तक पहुंच रहें 89 बस 11 सवाल और है फिर मैं बिदा लूँगा 11 सवाल अभी और है काफी important सवाल है repeated सवाल है तो इस परकार से ध्यान पुर्वक सवालों को deal करिये गा extra cellular signaling animals is carried out by किसके द्वारा carried out किया जाता है चली फटा फट उतर करिये चार option autocrine signaling, endocrine signaling या फिर जक्सटा सीनल इयर और 89 का उतर करिये 89 का फटा फट उतर करिये तो इसका भी उतर आप लोगोंने क्या करा था all of the question number 90 question number 90 अभी पहने का आप से पूछा था कि sales signaling में कितने परकार होते हैं sales signaling जो होता है वो कितने परकार के होते हैं ये पूछा गया सवाल है किसी ना किसी competitive exam में है चलिए एक revision भी हो जा रहा है आप लोगों का चलिए तो sales signaling क्या है कितने परकार के होते हैं ये आपको पता है अभी आप लोगों ने उतर क्या करा था शार परकार के ठीक है which of the following statement true about the perakine messenger molecules ठीक है चलिए ये कुछ नया टाइप का सवाल है आपको ये बतानी है चलिए फड़ा दिए चार उपसन है पढ़िये फड़ा फड़ा पढ़िये 91 का ठीक है तो ये क्या होता है दब messenger molecules are unstable अभी आपने बनाया था तो इसलिए मैंने कहा था कि कुछ सवाल काफी important है इसे जितना star चाहो जितना star देना दे दो और इसे CTM कर लेना ठीक है शलिए नेक सवाल की और हम लोग मूफ कर रहे हैं दोस्त which of the flowing messenger molecules are derived from archenoidic acids अभी मैंने अभी अभी पढ़ा था I hope सबका उतर बिल्कुल सही आनी चाहिए question number 92 का question number 92 का बिल्कुल सबका सही उतर आना चाहिए तो अभी आप लोगोंने क्या करा था ecosenoids ठीक है चलिए question number 93 का how many how many transmembrane alpha helix are present in the G protein couple receptor नहीं समझे G protein में जो युगमित को English में क्या कहते हैं क्या कहते हैं क्या कहते हैं क्या क्या कहते हैं वो transmembrane alpha helix महजूद होते हैं तो अभी आपने उतर क्या करा था 7 is the correct option चलिए आगे बढ़ा चाहिए तो आगे 94 ये भी आपने अभी बनाया था कि एस्ट्रोइड जेविक रूप से सक्रिय कार्बिनिक योगिक है कहां से ये प्राप्त होता है हार्बून से रसायन से क्लिस्टोर से कार्बोहेटर से question number 94 तो अभी आपने उतर क्या करा था क्लिस्टोर का था बहुत अच्छे दोश्ट इसी तरह आप लोग उतर करते रहिए I hope I pray to God कि आप लोग एक दिर success जरूर होएगा और lab session में बहुत अच्छी opportunity है चाहे वो chemistry के हो या फिर चाहे वो physics के हो या फिर वो biology का हो ठीक है तो यह आप लोग दिहान में रखिएगा काफी अच्छी opportunity 690 seat है और जितने form भराया होंगे I don't know we have no any idea उसमें से 3766 student का यह क्या हो चुका है form reject हो चुका है कि किसी कारण वस वो हमें नहीं पता ठीक है आप लोग पूछिएगा मत कि क्यों हुआ इसके बारे में भी मैंने आपको बताया था चलिए फटापफट इसका उत्तर करिए निम्लिखित वैसे कॉल से सीगलिंग अनुसरल सरल तंत्रिका अनिकि सीम्पल नर्वस शिस्टम परती व्यूंब दुबारा उप्योग किया जाते हैं तो प्रोटीस नाटीक शिर्ट यह होगा नहीं डीजदा करेक्ट एंसर नाइट्रो सोरी निट्रो ट्रांस मीटर ठीक है कोशन नमबर नांटीफाइब का चलिए आगे बढ़ा जा आगे बढ़ा जा दोस्त चलिए फटा-फट उत्तर करिए कोशन नमबर 95 प्रोटीन के लिए उप्युक्त या सही कथन कौन सा नहीं है क्या है नौट चलिए इसका उत्तर करिए कोशन नमबर 96 का कोशन नमबर 96 का फटब फट उत्तर करिए चलिए उत्तर करिए फटा-फट उत्तर करिए तो आपको पता है कि बीजदा करेक्ट ओप्स ठीक है आगे बढ़ा जाए बिल्कुए सर 97 विच अप दा फ्लोइंग इस सेल सर्फेस रिसेप्टर जो इसमें से कौन सी कोशिका सता का अधिग्रह है ठीक है एंजायम से जुड़े रिसेप्टर या फीजी प्रोटीन लिंक्स रिसेप्टर आयन आयन चेनल लिंक्त रिसेप्टर आपको बताना है तो यह क्या होगा इसका सही उतर होगा और बचे कितने हैं तीन और सवाल बचे हुए हैं एक सकेंड आप मुझे टाइम देंगे तो मैं आप लोगों को तीन सवाल जो बचे हुए वो भी मैं करबा दूंगा ठीक है चलिए 97 तक हम लोगों ने करा 98 का आपका यह रहा ठीक है 98 का यह रहा कि कौन सा जो flowing statement है वो true about the sale यहाँ पर क्या पूछा था अभी इसके 96 में क्या पूछा था दोस्त 96 में पूछा गया था कि इसमें कौन सा sale के बारे में true statement नहीं है यहाँ पर true पूछा यहाँ पर क्या पूछा है true पीछले वाले सवाल में क्या पूछा था असत्क के बारे में या फिन नहीं के बारे में पूछा था जहां पर आप से सत्क के बारे में पूछा जा रहा चलिए इसका उत्तर करिए 98 का तो इसका जो सही उत्तर होगा is the right answer नेक्स सवाल कि और हम लोग भूप करते हैं question number 90 तो the hormone also called the legend is considered as अभी मैंने आपको कहा था कि पहला संदे स्वाहक दूसरा या फिर दोनों या कोई नहीं चलिए इसका उतर करिए 99 का तो अभी आप लोगोंने क्या पड़ा था first messenger इसे माना जाता है क्या माना जाता है दोस्त first messenger माना जाता है ठीक है यह आप लोग याद रखना और messenger RNA का काम क्या होता है यह भी आप लोग याद रखना और एक होता है transfer RNA यह भी साहद आप लोगो को tRNA के बारे में भी जानना चाहिए यहां से भी सवाल बन सकते हैं दो सवाल important है एक तो MRNA और TRNA क्या-क्या होता है वो आप लोग जान लेना और आज का अंतिम सवाल आज का सेशन का अंतिम सवाल question number 100 यह आपके अस्किन पे यह रहा चलिए तो क्या कहता है which of the following hormones required sales circuit chapter 4 its action यह सारे क्या थे 10-20 मैंने previous year सवाल आप लोगों को करवाया ताकि आपको पता चल पाए कि हमारा जो दिसा निदेश है वो सही हाथ में है सही सिच्छा के हाथ में है या नहीं चलिए इसका उत्तर करिए तो इसका बिल्कुल सही कौन सा उतर होगा दोस एड्रेलीन ठीक है कौन सा एड्रेलीन इस दा करेक्ट ओप्सन ठीक है चलिए तो यह हम लोगों ने 100 सवाल करा और पीछले क्लास में मैंने 100 सवाल करवाया था इस परकार से 200 सवाल आप लोग फथे कर चुके हैं क्या कर सुकते हैं फथे कर सुके हैं और कि बिजय हो गया है आई होप यहां से सवाल आप लोगों को देखने को मिलेगा परसरते आप लोगों को ध्यान पुरवक से कुछ सिर्प रट्टा मार जाओ या रट्टा मार जाओ साथ तारीक उग्जाम है और अगर आप चाहोगे कि बहुत डिस्क्रेप्टिव से पढ़ा तो आई होप कि ऐसा नहीं हो पॉसिबल ही नहीं है जो लोग क्या करेंगे मैंने कुछ डामेंसन आप लोगों को मैंने बता देना कि आप लोगों को कहां कहां पे जोड़ा कैरफूल एटेंशन होना है मैं लिखता हूँ attention please ठीक है एटेंशन प्लीस कहां कहां पे एक तो आपने प्रोटिन्स को बारे में पढ़ना है दूसरा आपको व्यावाइटेमिन्स के बारे में पढ़ना है और vitamins से कौन कौन सी रोग होती है disease होती है वो आपको पढ़ने हैं और vitamins का आपको क्या पढ़ने हैं दोश्च vitamins का chemical name आपको देख लेना है ठीक है इसके स्रोथ के बारे में देख लेना है और आपको अभी दो चीजे आपको मैंने बताया और एक चीज और था जो बार-बार सवाल में पूछा गया था Cell Singling ठीक है तो इसके बारे में भी थोड़ा सा इकठा आपको करना है और दूसरा यहां पर एक receptor होता है ठीक है receptor के बारे में भी जान लेना protein receptor के बारे में या फिर other receptor के बारे में थोड़ा सा आपको जनकारी कटी करनी होगी तभी आप एक अच्छे मार्च ले पाएंगे ठीक होगा और काफी अच्छी opportunity student बहुत कम है तो आई होग आप लोग आप लोग आई होग क्या करेंगे आप लोग ध्यान पुरुवक पढ़ेंगे तो अगर किनी को कुछ सवाल है तो पूछ लीजे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा अब फिर मिलेंगे हम लोग नेश्ट अगरी मेराथन में यह बालोजी का है पेपर देने से पहले एक बार जरू देखें तब तक मैं देता हूँ आपसे विदा क्योंकि घरी मेरी और बार बार इसारा कर रहा है वन स्टॉप सलूशन ठीक है और टेलिग्राम चैनल जिन लोगों ने जोइन नहीं करा है जिनको पीडियाप की अविसकता है नीडी है वो लोग क्या करेंगे टेलिग्राम चैनल को जोइन करेंगे अब एक क्लास के बाद जर्ष्ट आपको वहां पीड़ मिलेगा ठीक है झाल